Hey everyone, welcome back to your favourite channel Magnet Brains. मैं हूं शिप्रा तिवारी और यहाँ पर आपको बिल्कुल फ्री एजुकेशन प्रोवाइड कराया जाता है ताकि आप अपने लाइफ में बहुत अच्छा कुछ कर सके बच्चों। सो, आज की कहानी जो मुझे सुनानी, आपको सुनना है मेरी ज़बानी, मतलब आपकी शिप्रा मैम की ज़बानी, and it's all about the chapter number two which is a sexual reproduction in the flowering plants of the class 12th biology का लेक्चर नंबर टू। और आज हम पढ़ने वाले हैं क्या? आज हम पढ़ने वाले हैं फ्लावर का मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम। आपको मैंने बताया कि फ्लावर्स जो होते हैं वो बेसिकली दो प्रकार के हो सकते हैं। फ्लावर में भी यूनिसेक्सुअल हो सकते हैं या बाइसेक्सुअल हो सकते हैं। आई बात समझ में? तो आज हम बात करने वाले हैं किसी भी प्रकार के फ्लावर की, पर कोई भी हो, यूनिसेक्सुअल हो, बाइसेक्सुअल हो फ्लावर, सीधी बात यह है कि आज हमको फ्लावर के मेल पार्ट के बारे में बात करनी है। फ्लावर आपके अर्थ का वन ऑफ द मोस्ट सुंदर क्रिएचर है, जिसको आप गुस्से में, गुस्सा ठीक करना हो तो देते हैं, दुख को ठीक करना हो तो देते हैं, प्यार आ रहा है, कुछ भी हर प्रकार के इमोशंस में ये एक परफेक्ट बैलेंस देने का काम करते हैं। आज आपको हम पढ़ाऊंगी कि किस तरीके से मेल का डेवलपमेंट आपके फ्लावर में होता है या बेसिकली मेल का क्या काम होता है। चलो शुरू करते हैं मेरे बच्चों, आओ ध्यान से देखो क्या बोल रही हूँ मैं। टिंग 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 टिंग। व्हाइट स्लाइड बोलते हो कि ब्लैक स्लाइड में स्टेन नहीं पड़ता, पर ब्लैक स्लाइड में ज़्यादा पड़ता है, ठीक है। चलो बच्चों तो शुरू कर लेते हैं हम लोग फ्लावर। फ्लावर में हम लोगों को अभी क्या पढ़ना है बच्चों? फ्लावर में हम लोगों को पढ़ना है मेल पार्ट के बारे में, ठीक है, मेल सेक्स ऑर्गन के बारे में। क्या होता है मेल सेक्स ऑर्गन? मैम हमको पता है, पता है, मत बताइए। मेल सेक्स ऑर्गन का नाम है stamen and the group of stamen is called as androecium. Last class में हम लोगों ने इसके बारे में पढ़ लिया था। अब मेरे बच्चों ध्यान से सुनो मेरी बात, क्या बोल रही हूं मैं। आपके Stamen में होता है एक ऐसा डंडा जिसे हम क्या कहते हैं? Stamen में इस डंडे को हम कहते हैं बच्चों फिलामेंट। क्या कहते हैं बच्चों? फिलामेंट। डन हो गई इतनी बात, कोई टेंशन कोई परेशानी तो नहीं, डन हो गई, ठीक है। नाउ अब अगर आप देखें तो यहाँ पर आपको एक बाईलोब्ड संरचना दिखाई देगी। यहाँ पर आपको एक बाईलोब्ड संरचना दिखाई देगी। इस बाईलोब्ड संरचना को मेरे बच्चों हम कहते हैं क्या? हम इसे कहते हैं एंथर, ठीक है। हम इसे क्या कहते हैं? एंथर। ध्यान से देखो, ठीक है, हम इसे कहते हैं एंथर। कलर कर दो थोड़ा सही दिखे यार, ठीक है। So this is called as anther, okay done. चलो अब ये एंथर जिस स्ट्रक्चर से जुड़ा हुआ है इसे हम कहते हैं रिसेप्टिकल। डन। ये एंथर जिस स्ट्रक्चर से जुड़ा हुआ है इसे हम कहते हैं रिसेप्टिकल। डन हो गई बात, ये भी लिख लेते हैं, कोई टेंशन नहीं, ठीक है। एंथर बोल रही हूँ, Stamen, ठीक है। ये इसको हम क्या कहते हैं? रिसेप्टिकल, रिसेप्टिकल या इसी को हम थैलेमस भी कह सकते हैं। नाउ फिलामेंट का वो हिस्सा जो कि रिसेप्टिकल से जुड़ा हुआ है उसे हम कहते हैं प्रॉक्सिमल एंड, ठीक है। फिलामेंट का वो हिस्सा जो रिसेप्टिकल से जुड़ा हुआ है उसे हम कहते हैं प्रॉक्सिमल एंड, ठीक है। क्या कहते हैं उसे हम? प्रॉक्सिमल एंड, डन, उसे हम कहते हैं प्रॉक्सिमल एंड। और फिलामेंट का वो हिस्सा जो इस एंथर नाम के आदमी से जुड़ा हुआ है इसे हम कहते हैं, एंथर नाम के आदमी से जुड़ा हुआ है इसे हम कहते हैं डिस्टल एंड। याद रखिएगा, उल्टा है भैया, समझ में आई बात। ये कौन सा एंड है बच्चों? फिलामेंट का डिस्टल एंड आपके NCERT में दिया हुआ है, ठीक है। ये ये हो गया डिस्टल एंड, डन हो गया इतनी बात, ठीक है। सो फिलामेंट ये डंडी है, डंडी का ऊपरी वाला हिस्सा डिस्टल, नीचे वाला हिस्सा प्रॉक्सिमल। ये क्वेश्चन आ भी सकता है। नाउ एंथर को अगर आप देखें तो आपको इसमें कुछ बाई लोब संरचना दिखाई दे रही होगी, जिसमें लोब वन ये हो गया, this is the lobe one and this is the lobe two, done है। ये क्या हो गया आपका लोब टू, डन। तो एंथर को अगर मैं ये बोलूं कि ये एक बाई लोब्ड संरचना है तो क्या मैं गलत हूं? अगर मैंने बोला कि एंथर एक बाई लोब्ड स्ट्रक्चर है तो मैंने कुछ गलत बोला क्या बच्चों? जी नहीं मैम, आपने बिल्कुल सही बोला, क्योंकि एंथर में ऐसे दो लोब तो हमको दिखाई दे ही रहे हैं ना। समझ आ गई बात, डन हो गई। चलो अब एंथर और फिलामेंट से मिलकर बनता है आपका Stamen. ये हम समझ गए कि Stamen में दो संरचनाएं होती हैं जिसे हम कहते हैं एंथर प्लस फिलामेंट। एंथर और फिलामेंट मिलकर Stamen का फॉर्मेशन होता है, डन हो गई। सो ये है आपका मेल पार्ट। आज हमको मेल पार्ट के बारे में ही पढ़ना है, ठीक है। नाउ बेसिकली Stamen क्या करता है वो आप जान लो। Stamen का काम क्या है मेरे बच्चों? मैम Stamen का काम है Pollen Grain फॉर्मेशन, ठीक है। Stamen का काम क्या है बच्चों? Stamen का काम है ma'am pollen grain formation. Pollen grain बनाने की प्रक्रिया जो है वो आपका Stamen करता है, पर कहाँ होती है वो अभी हमको जानना है, ठीक है। सो, अभी हम ये जान गए कि जो आपका Stamen होता है वो दो स्ट्रक्चर से मिला है, एंथर और फिलामेंट, नीचे वाला हिस्सा प्रॉक्सिमल, ऊपर वाला हिस्सा डिस्टल, और ये एक बाइलोब्ड संरचना होती है। डन हो गई बात। अब ध्यान से देखना क्या बोल रही हूं मैं। अगर मैं एंथर को ऐसा काट दूं, अगर मैं एंथर को ऐसा काट दूं और अगर मैं एंथर की इंटरनल संरचना देखूं, आइए देखते हैं। अगर मैं एंथर को कट कर दूं, ठीक है, और एंथर का इंटरनल स्ट्रक्चर देखूं, ध्यान से देखो, internal structure of anther, in internal structure of anther, ठीक है, हमको देखना है एंथर की इंटरनल संरचना क्या है ये। देखो अगर मैंने बाई लोब्ड स्ट्रक्चर को काट दिया, ठीक है, ध्यान से सुनो, अगर मैंने चलो अगर मैंने इसको ऐसा काट दिया तो ये कैसा दिखाई देगा, आइए देखते हैं। चलो बच्चों आ जाओ, देखो अगर मैंने एंथर को काटा, थोड़ा बड़ा संरचना बनाऊंगी ताकि थोड़ा सा मजा आए। अगर मैंने एंथर को काटा तो मुझे कुछ ऐसी संरचना दिखाई दी, इट इज लाइक दैट। थोड़ा और अच्छा बनाती हूँ, इट इज लाइक दैट। पता है आपको, ऐसा दिखाई देगा, ठीक। थोड़ा अच्छा नहीं बना यार, थोड़ा और चार लोब्ड वाला स्ट्रक्चर बनाना है मुझे। अब सही बना है, ये बना, ये बना ना सही, ठीक है। तो अगर मैं एंथर को काटूंगी तो मुझे बाई लोब्ड संरचना दिखानी है बच्चों, ध्यान से देखना। मैंने एंथर को काट दिया, ठीक है, बाई लोब्ड संरचना को काटा तो इंटरनली मुझे एंथर ऐसा दिखाई दिया। अब भैया ऐसे इतनी सारी खाली जगह तो मैं छोड़ नहीं सकती हूँ, तो मुझे आपको ऐसा दिखाना पड़ेगा, ठीक है। मुझे थोड़ा सा इस पर कलर करना पड़ेगा, give me some time. So anther जो है वो क्या करता है, एंथर जो है Stamen दो स्ट्रक्चर से मिलकर बना है, फिलामेंट और एंथर। एंथर का काम है Pollen Grain. पर जब Pollen Grain बनते, ध्यान से सुनते जाना, कलर करने के बावजूद मैं आपको कुछ नॉलेज वाली चीजें बताते जा रही हूँ। पर क्या ऐसा होता है कि Pollen Grain डायरेक्टली बन गए? ठीक है, ध्यान से सुनिए, क्या ऐसा होता है कि Pollen Grain डायरेक्टली बन गए, बस भगवान ने बोला चलो Pollen Grain बेटा बनना शुरू करो तो क्या बन जाएंगे? जी नहीं, Pollen Grain पहले क्या होते हैं, इमेच्योर होते हैं, ठीक है। Pollen Grain जब इमेच्योर होते हैं तो इन्हें हम कहते हैं माइक्रोस्पोर। क्या कहते हैं? माइक्रोस्पोर। और जब माइक्रोस्पोर मैच्योर हो जाते हैं तभी हम इसे कहते हैं Pollen Grain. समझ में आ गई बात? सो, जब माइक्रोस्पोर मैच्योर हो जाएंगे तब हम इन्हें कहेंगे pollen grain. So pollen grain is a mature male structure, male sexual क्या कह सकते हैं, गैमीट, नॉट एग्जैक्टली गैमीट, पर हाँ कह लो अभी के लिए, जब गैमीट एग्जैक्टली पढ़ेंगे इसके अंदर क्या सेल्स होती हैं उस पर आपको और समझ में आएगा। चलो, सो, जब ने हमने एंथर को काटा, ध्यान से समझना, जब हमने एंथर को काटा मेरे बच्चों तो हमें ऐसा एक संरचना मिली, डन है, ठीक है। जब हमने एंथर को काटा तो हमें ऐसी एक संरचना मिली। Don't go with the diagram, go with the logic, ठीक है। नाउ हमें ऐसी संरचना मिली। अब अगर मैं देखूं तो मुझे ये बाईलोब्ड संरचना दिख रही है, पर मुझे इसमें चार कोने दिख रहे हैं, ठीक है। तो मैं क्या बोल दे रही हूँ, एक एक स्ट्रक्चर को यहाँ पे ये वाला जो स्ट्रक्चर जो दिखाई दे रहा है, दिस स्ट्रक्चर, यहाँ पर एक राउंड संरचना पाई जाती है। यहाँ पर इन चारों लो, ये anther is a bilobed structure, ठीक है, ओके ओके, ऐसी राउंड संरचना पाई जाती, पढ़ रहे हैं हम लोगों ने। तो anther is a bilobed structure जिसमें एक लोब तो फर्स्ट लोब तो ये हो गया इनका, ठीक है, this is the first lobe, done हो गई बच्चों। And this one is the second lobe, ये है एंथर का सेकेंड लोब। डन हो गई इतनी बात, समझ में आई बात। पर एक लोब में, दिस इज दिस इज पूरा लोब, एक लोब में दो चैम्बर्स होते हैं। एक लोब में, ठीक है, कितने चैम्बर, इसमें कितने चैम्बर होंगे, दो चैम्बर होंगे, ठीक है। इसमें कितने चैम्बर होंगे बच्चों, दो चैम्बर होंगे। और यहाँ पर भी कितने चैम्बर होंगे, दो चैम्बर होंगे, है ना। दो चैम्बर मैम कैसे काउंट कर रही हो आप बताओ जरा। Anther is a bilobed structure, जिसमें मैंने आपको लोब बताए, एक लोब पूरा ये हो गया, एक लोब पूरा ये हो गया, और हर लोब में आपको दो चैम्बर दिखाई देंगे, एक चैम्बर, दो चैम्बर, एक चैम्बर, दो चैम्बर। इन चैम्बर्स को हम कहते हैं थीका, ठीक है। क्या कहते हैं हम इसे, थीका। समझ में आई बात? इन चैम्बर्स को हम कहते हैं थीका। समझ में आई बात, क्या बोला मैंने? और हर थीका के अंदर एक एक राउंड पैकेट होता है। इस पैकेट को मेरे लल्ला हम कहते हैं, यहाँ पे लिखूं, हर थीका के अंदर एक राउंड पैकेट होता है और इस राउंड पैकेट को हम कहते हैं Microsporangium. समझ में आ गई बात, क्या बोला मैंने? हर थीका के अंदर एक राउंड स्ट्रक्चर होता है जिसे हम Microsporangium कहते हैं। समझ में आ गई बात? तो कितने Microsporangium है? एक ये हो गया, एक ये हो गया, एक ये हो गया, एक ये हो गया, तो कितने Microsporangium दिख रहे हैं? चार। तो मैं ये कह सकती हूं कि एक एंथर जो होता है वो एक टेट्रास्पोरेंजिएट स्ट्रक्चर है, ठीक है। एंथर एक टेट्रास्पोरेंजिएट स्ट्रक्चर है। समझ में आई बात? एंथर एक टेट्रास्पोरेंजिएट स्ट्रक्चर है जिसमें चार पैकेट नुमा संरचनाएं होती हैं जिन्हें हम Microsporangium कहते हैं। समझ में आ गई बात? इसी Microsporangium के अंदर, अच्छा यही Microsporangium अभी कैसा है मेरे लल्ला? इमेच्योर है। अभी ये क्या है? इमेच्योर है। एंथर का काम क्या होता है? अभी पढ़ा हम लोगों ने, एंथर का काम है Pollen Grain का फॉर्मेशन करना, पर अभी ये मैच्योर एंथर नहीं है। अभी इसके अंदर जो सैक लाइक स्ट्रक्चर है ये मैच्योर नहीं है। ये जो सैक लाइक स्ट्रक्चर है ये मैच्योर है। और बेटा जब ये मैच्योर हो जाएगा, Microsporangium जब क्या हो जाएगा मेरे लल्ला, मैच्योर हो जाएगा, तब ये पोलन सैक में कन्वर्ट हो जाएगा। समझ आई बात, क्या बोला मैंने? पोलन सैक में कन्वर्ट हो जाएगा जिसके अंदर Pollen Grain का फॉर्मेशन होगा। क्या बोला मैंने, फिर से सुनो। ये एक एंथर की संरचना है, ठीक है। अभी इसके अंदर मैच्योर Pollen Grains नहीं बने हैं, ठीक है। हम ये मान रहे हैं कि हर एंथर के दो लोब हैं, एक लोब ये है, एक लोब ये है, और हर लोब के अंदर एक पैकेट नुमा संरचना है जिसे हम क्या कहते हैं, जिसके हम माइक्रोस्पोरेंजिया के नाम, स्पोरेंजियम के नाम से जानते हैं। हर एक एंथर में चार Microsporangium होते हैं, इसलिए एंथर को टेट्रास्पोरेंजिएट संरचना कहते हैं मेरे लल्ला। समझ में आ गई बात, ठीक है।
अब Microsporangium जो है ये क्या है? ये फ्यूचर पोलन सैक है बच्चों, जहां पर Pollen Grain बनेगा। पर क्योंकि अभी Pollen Grain नहीं बना है इसलिए इस सैक को, पोलन, फ्यूचर पोलन सैक को हम Microsporangium कहते हैं। इसके अंदर छोटे-छोटे स्पोर्स बनेंगे जिन्हें हम माइक्रोस्पोर कहते हैं। बाद में यही माइक्रोस्पोर डेवलप हो जाएंगे Pollen Grain में। डन हो गई इतनी बात, ठीक है ना? ये क्लियर हुआ आपको, आप लोगों ने लिख लिया। अब मैं इसको रब करती हूँ क्योंकि मुझे और भी बहुत सारी चीजें यहाँ पे लिखनी है, ठीक है। ये भी मिटा देती हूँ क्योंकि ये भी I think हो गया है। चलो अब हम लोग देखते हैं, देखो ध्यान से, थीका क्लियर हो गया, ठीक। आगे देखो, अब हमें ये देखना है, अगर मैं एक Microsporangium का, आ, अगर मैं एक Microsporangium को डिटेल से निकाल कर देखूं, अगर मैं एक माइक्रोस्पोरेंजिया को डिटेल, मोस्पोरेंजियम को डिटेल से निकाल कर देखूं तो मुझे क्या दिखाई देगा, आओ देखते हैं। सिर्फ इसकी बातें कर लेते हैं, कोई टेंशन तो नहीं है, यहीं पर बात कर लेते हैं। अगर मैं एक माइक्रोस्पोरेंजिया को देखूं, सब जगह ऐसा ही है, ठीक है, ठीक। उसके पहले मुझे और कुछ बताना है, पर ठीक है मैं भी बताती हूँ। <clears throat> नाउ भैया पूरे एंथर, पहले तो आप एक Microsporangium की बात तो करोगे, पर पहले पूरे एंथर को कवर करो यार। मैम किससे कवर करना है आप, मैम किससे कवर करना है बताओ तो हमें। इस पूरे एंथर को आपको कवर करना है एक लेयर से जिसे हम कहते हैं एपिडर्मिस। भैया तुम इस सारे, सारे इंसानों को तुमने एपिडर्मिस से कवर करके रखा है, एंथर को नहीं कवर करोगे क्या? सो एंथर जो होता है ये, आह, एंथर जो होता है वो कवर रहता है लेयर से जिसे हम कहते हैं एपिडर्मिस। कर दो एपिडर्मिस, ठीक है। So anther is covered by the epidermis, ठीक है। एंथर किससे कवर रहता है? एपिडर्मिस से कवर रहता है, ठीक है। Anther is covered by the epidermis, done. आगे बात करते हैं नाउ, ठीक। ये जो Microsporangium आपको दिखाई दे रहा है इसके अंदर एक टिश्यू भरा हुआ है जिसे हम कहते हैं स्पोरोजिनस टिश्यू। ध्यान से देखो, ये जो एंथर है इसके अंदर एक टिश्यू भरा हुआ है जिसे हम कहते हैं sporogenous tissue. Let me make this sporogenous tissue, है ना। इस एंथर के अंदर एक स्पोरोजिनस टिश्यू है जिसके अंदर भयंकर वाला खाना भरा हुआ है, ठीक है। इस एंथर के अंदर एक टिश्यू भरा हुआ है जिसे हम कहते हैं स्पोरो, एंथर बोल रही हूँ, Microsporangium के अंदर ऐसा आपको एक टिश्यू दिखेगा, बहुत सारे सेल का ग्रुप दिखेगा जिसे हम कहते हैं स्पोरोजिनस टिश्यू, ठीक है। क्या कहते हैं इसे हम? Sporogenous tissue. और इस टिश्यू के पास होता है बहुत सारा खाना जो कि ये डेवलपिंग माइक्रोस्पोर को देता है, ठीक है। नाउ आगे देखते हैं, ये एपिडर्मिस क्लियर हो गई। अब देखो उसके बाद एपिडर्मिस के जस्ट बाद अंदर की ओर आपको एक लेयर दिखाई देगी। किस कलर से बनाऊं यार, ब्लैक से बनाती हूँ, ठीक है। एपिडर्मिस के जस्ट अंदर आपको एक ऐसी लेयर दिखाई देगी, मैं बस इतना इतना ड्रॉ कर रही हूँ, ठीक है। ऐसी एक लेयर दिखाई देगी जिसे हम कहते हैं एंडोथीशियम, ठीक है, endothecium, okay. Epidermis first layer, first layer, उसके जस्ट अंदर गए तो आपको एक लेयर दिखाई दी, the layer number two is the endothecium, ठीक है, एंडोथीशियम, ठीक है। एंडोथीशियम जो लेयर होती है ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है एंथर को फाड़ने में। समझ में आई बात? एंडोथीशियम जो लेयर होती है वो एंथर को फाड़ने में बहुत बड़ा रोल प्ले करती है। ये जो एंडोथीशियम होती है मेरे लल्ला, ये हाइग्रोस्कोपिक नेचर की होती है। हाइग्रोस्कोपिक का मतलब समझते हो कि पानी एब्जॉर्ब कर लेती है, एंथर फूल जाएगा और वो फट जाएगा। और डेहेसेंस मतलब एंथर को फाड़ने की प्रक्रिया को हम डेहेसेंस कहते हैं। डेहेसेंस करने में ये बहुत बड़ा रोल प्ले करती है। तो इसके अंदर जो Pollen Grain मैच्योर होंगे माइक्रोस्कोप पोलन सैक के अंदर, फ्यूचर माइक्रो पोलन सैक है Microsporangium, इसके अंदर Pollen Grain बनेंगे, उसको फाड़ने का रोल जो है ये बहुत बड़ा रोल प्ले करती है, ठीक है। अब आओ बच्चों, ये जो स्पोरोजिनस टिश्यू है, जो आपका Microsporangium है, इसके अंदर जो आपके माइक्रोस्पोर डेवलप हो रहे हैं, थोड़ा और मोटा बनाती हूँ, ठीक है। ओके, नाउ एंडोथीशियम, अच्छा यहाँ पर भी एक लेयर होती है, ब्लैक, ये ब्लैक कलर है यार, यहाँ पर भी एक लेयर होगी, the layer is called as tapetum. ये बाहर की ओर ही बना लेती हूँ यार, ठीक है। यहाँ पर भी एक लेयर होगी which is called as tapetum. ध्यान से देखो रे, है ना, चलो नहीं तो कंफ्यूजन हो जाएगा। अभी मैं सबको सीक्वेंस बताती हूँ, अभी घबराना नहीं है ना। सो टेप्टम बनाते हैं तो पहली लेयर सबसे आउटर लेयर एंथर की है एपिडर्मिस, उसके जस्ट अंदर की लेयर है एंडोडर्मिस, ठीक है। उसके बाद एंडोडर्मिस और एपिडर्मिस के बीच में भरा होती हैं बहुत सारी सेल्स यार, बहुत सारी सेल्स भरी होती हैं। I hope it is visible. ये पूरा इसी सेल से भरा हुआ है, ये पूरा भरा हुआ है, यही यही सेल भरी हुई है। और इन सेल्स को हम कहते हैं मिडिल लेयर, ठीक है। ग्रीन ग्रीन बना रही हूं मैं। इन सेल्स को मेरे लल्ला हम कहते हैं middle layer. So third layer is the middle layer, ठीक है। Third layer is the middle layer. So third layer is the middle layer, middle layer. Done हो गई इतनी बात, ठीक है। अब उसके अंदर और आओ तो यहां पर बाई न्यूक्लिएटेड Microsporangium के जस्ट बाहर बाई न्यूक्लिएटेड कुछ सेल्स पाई जा रही, कुछ सेल लेयर पाई जा रही है। और इस सेल लेयर को जो कि नंबर फोर की ओर होगी, इसे हम कहते हैं टेप्टम, टेप्टम, ठीक है। आपको पता है टेप्टम क्या है, ठीक है। ध्यान से सुनो मेरी बात। टेप्टम देखो, sporogenous tissue, basically sporogenous tissue के पास क्या होती है बता तुम्हें? स्पोरोजिनस टिश्यू के पास होती है स्पोर मदर सेल, ठीक है, क्या होती हैं स्पोर मदर सेल। कौन सा स्पोर बनाना है यार, आपको बनाना है pollen grain. Spore mother cell होती हैं और यही स्पोर मदर सेल बार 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 डिवाइड होती हैं और डिवाइड होते जाती हैं, होते जाती हैं और Pollen Grain का फॉर्मेशन करती हैं। पर अगर स्पोर मदर सेल को बेटा मेरे लल्ला डिवाइड होना है, ध्यान से सुनो, अगर स्पोर मदर सेल को होना है डिवाइड, क्या होना है स्पोर मदर सेल को अगर होना है डिवाइड तो न्यूट्रिशन भी तो चाहिए। तो ये जो बाई न्यूक्लिएटेड लेयर पाई जा रही है जस्ट बाहर, ध्यान से सुनो, ये जो बाई न्यूक्लिएटेड लेयर जस्ट बाहर पाई जा रही है, ये भयंकर न्यूट्रिशन स्टोर करके रखी हुई होती है स्पोरोजिनस टिश्यू की मदर सेल बोलती है। स्पोरोजिनस टिश्यू का मतलब होता है स्पोर बनाने वाले टिश्यू, स्पोर बनाने वाली सेल्स, ठीक है। तो कौन बनाएगी स्पोर बनाने वाली cells? These are called as spore mother cell. कैसे बनाएगी वो बात करूंगी मैं अभी आपको। ये ऐसे करेंगे, ठट ठट ठट, मुझे खाना चाहिए, खाना चाहिए, मुझे डिवाइड होना, Pollen Grain बनाना है, तो ये टेप्टम उनको फटफट न्यूट्रिशन दे देगा। तो कैसे याद रखेंगे इसको हम लोग बताओ? तो इसको हम याद रखेंगे एपी, सबसे आउटर लेयर क्या है एपी, ठीक है, एंडो, एंडो एंड मीटा, ठीक है, एपी एंडोमीटा, इसको आप ऐसे याद रखिए, सबसे आउटर लेयर है एपिडर्मिस, उसके बाद है एंडोडर्मिस, उसके बाद है मिडिल लेयर और सबसे अंदर है टेप्टम। डन हो गई इतनी बात। इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर आगे की कहानी और बात करते हैं। तो ये आपको लेयर्स क्लियर हो गई हैं, या एक बार और बताऊं? चलो एक बार और बता देती हूँ मैं लेयर्स बना के। अगर मैं बोलूं, अगर मैं बोलूं तो ये क्या है अपना, देखो ध्यान से देखो, ये है अपना Microsporangium. डन। Microsporangium के अंदर क्या भरे होते हैं मैम? Microsporangium के अंदर भरे होते हैं स्पोरोजिनस टिश्यूज। ये स्पोरोजिनस टिश्यूज के अंदर होती हैं स्पोर मदर सेल। ये जो spore mother, spore mother cell होती हैं, बाद में इसमें मियोसिस माइटोसिस होगा, तो ये एक मैच्योर माइक्रोस्पोर, माइक्रोस्पोर से Pollen Grain का फॉर्मेशन करेंगे। डन हो गई इतनी बात, ठीक है। उसके बाद मेरे बच्चों मैंने आपको पढ़ा है कि इसके जस्ट बाहर एक लेयर होती है जिसे हम कहते हैं टेपटम, ठीक है, इसे हम क्या कहते हैं टेपटम। टेपटम जो होती है वो बाई न्यूक्लिएटेड सेल्स होती हैं जो कि स्पोरोजिनस टिश्यू या माइक्रोस्पोर मदर सेल को न्यूट्रिशन देती हैं। उसके जस्ट बाद क्या होते हैं आपके मिडिल लेयर होते हैं, बहुत सारे मिडिल लेयर के सेल्स होते हैं, ठीक है, ये सिंगल न्यूक्लिएटेड होते हैं मिडिल लेयर। उसके बाद होती है भैया एक बहुत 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 इंपॉर्टेंट सेल, और इस इंपॉर्टेंट सेल को हम कहते हैं बच्चों एंडोथीशियम। एंडोथीशियम जो होती है वो यहाँ पर डेवलप हो रहे, ध्यान से सुनो, ये ये क्या होते हैं स्पोरोजिनस टिश्यू जिसमें स्पोर मदर सेल होते हैं, और फिर ये जब स्पोर बना लेंगे तो बाहर निकलने, मतलब इसको फाड़ के बाहर निकलना पड़ेगा भैया अपने को, तो ये जो लेयर होती है एंडोथीशियम, ये ड्राई होकर चिटक जाती है और फिर स्पोर बाहर, जो Pollen Grain होते हैं वो बाहर जाते हैं। माइक्रोस्पोर जब बनते हैं इसी से डेवलप होता है Pollen Grain. डन। और उसके बाद लास्ट वाली जो लेयर है वो है, एक ही लेयर कलर हो गया, लास्ट वाली जो लेयर है बच्चों, कौन से कलर की बनाऊं यार, मेरे पास तो कलर ही नहीं है। हाँ, लास्ट वाली जो लेयर है वो है आपकी एपिडर्मिस। डन। लास्ट वाली जो लेयर है हमारी वो है एपिडर्मिस, ठीक है। लिख लूँ मैं, लिख लूँ मैं, ये सारी लेयर्स हैं हमारी, ठीक है। So this is the epidermis, ठीक है, एपिडर्मिस। ये क्या हो गई आपकी एंडोथीशियम, ठीक है, जो कि डेहिसेंस में हेल्प करती है। ये हो गई आपकी मिडिल लेयर। देखो सारी चीजें बता दिया मैंने आपको। उसके बाद ये हो गई आपकी टेप्टम, ठीक है, टेप्टम जो कि न्यूट्रिशन देती है। ये हो गए आपके स्पोरोजिनस टिश्यू, स्पोरोजिनस टिश्यू, ठीक है, ओके डन। और ये पूरा structure is the microsporangium, microsporangium, done, ठीक है, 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 ठीक है। चलो आप चलो समझ गए। अब हम लोग जो है थोड़ी डिटेल पढ़ लें, उसके बाद आगे की कहानी पढ़ते हैं। चलो मच अच्छा, फर्टिलाइजेशन से पहले की बात है तो पहले हमको मेल पढ़ना पड़ेगा, फीमेल पढ़ना पड़ेगा, तभी तो फर्टिलाइजेशन पढ़ोगे। Much before the actual flower is seen on a plant, सबसे पहले जब एक्चुअली फ्लावर अच्छे से नहीं दिखता प्लांट में, the decision that plant is going to flower has, uh, going to flower has taken place, ठीक है। कैसे पता चलेगा कि फ्लावर बनेगा? बहुत सारे हार्मोनल फ्लोरिजन वगैरह, बहुत सारे हार्मोन और स्ट्रक्चरल चेंजेस होते हैं जो कि एक फ्लोरल प्रेमार्डिया या फ्लोरल बर्ड को फ्लावर में कन्वर्ट करते हैं, ठीक है। सो लुक एट दिस, पहले जो था ये ऐसा बर्ड था, वर्ल्स में था। सबसे अंदर वाला वर्ल क्या बनाता है, ये बनाता है female reproductive system. Third number वाले वर्ल में आपको दिख रहा है male reproductive system. Second whorl में आपको क्या दिख रहे हैं, पेटल्स, और लास्ट वाले वर्ल क्या बनाते हैं आपके सेपल, ठीक है। तो आपका जो bud, this is a bud like structure, this is the floral meristem का बर्ड लाइक स्ट्रक्चर, और यही बर्ड लाइक स्ट्रक्चर जो होता है वो डेवलप होता है तो एक फ्लावर का फॉर्मेशन करता है। आगे देखते हैं हम लोग क्या बोल रही हूँ मैं। Inflorescence are formed which bear the floral buds and then the flower, ठीक है। पहले वो फ्लोरल बर्ड होती है, देन वो उनमें डेवलपमेंट होता है, बहुत सारे हार्मोन का इन्फ्लुएंस होता है और वो एक फ्लावर का फॉर्मेशन करती है। In the flower the male and female reproductive structure, the androecium and gynoecium differentiate and develop, ठीक है। इसी अलग अलग वर्ल से अंदर से क्या होता है, फीमेल, उसके बाद मेल, उसके बाद पेटल, उसके बाद सेपल, ठीक है, ऐसे डेवलप हुआ था। You would recollect the androecium consists of a whorl of stamen representing the male reproductive organ and the gynoecium represent the female reproductive organ. ये तो हम लोगों ने पता ही, हमको कोई टेंशन ही नहीं है। आओ ये वाला स्ट्रक्चर देखिए, ये भी सेम टू सेम वही है बच्चों, सेम टू सेम वही है। सबसे अंदर वाला फीमेल बनाता है, उसके जस्ट वाला बाहर वाला मेल बनाता है, उसके जस्ट बाहर वाला पेटल बनाता है, उसके जस्ट बाहर वाला सेपल बनाता है। ये वर्ल है फ्लावर के अलग अलग। नाउ अब जो आपके फ्लावर होते हैं उसमें दो पार्ट होते हैं, एक होता है फीमेल पार्ट, एक होता है मेल पार्ट। मेल पार्ट को हम कहते हैं Stamen. Stamen के दो पार्ट होते हैं, एंथर और फिलामेंट। आगे बढ़े, एंथर कैसा होता है? बाइलोब्ड होता है। Anther is a bilobed structure, ठीक है। अच्छा, दो एंथर जो है, दोनों लोब्स जो होते हैं वो किससे कनेक्ट रहते हैं? एंथर के दोनों लोब्स कनेक्टेड रहते हैं किससे? एंथर के दोनों लोब्स कनेक्टेड रहते हैं एक टिश्यू से, और इस टिश्यू का नाम होता है कनेक्टिव। समझ में आई बात? एंथर के दोनों लोब्स आपस में कनेक्टेड रहते हैं by a tissue, and this tissue is called as मेरे बच्चों कनेक्टिव। समझ में आ गई बात? बॉटल नीचे रखी थी, ऊपर उठा रही थी, ठीक है। सो एंथर के दोनों लोब्स जो होते हैं वो एक टिश्यू से कनेक्टेड रहते हैं, और इस टिश्यू को हम लोग कहते हैं बच्चों कनेक्टिव्स। डन हो गई बात, ठीक है। Now, two anther lobes are attached to each other by a tissue called as connective. Each anther is a tetrasporangiate. One spore, two spore, uh, sporangium, तीसरा sporangium, चौथा microsporangium, ठीक है। Now, microsporangia, tetrasporangia मतलब कितने माइक्रोस्पोरेंजिया है? चार। माइक्रोस्पोरेंजिया के अंदर क्या होता है? माइक्रोस्पोर। माइक्रोस्पोर बनाने की प्रोसेस को हम माइक्रोस्पोरोजेनेसिस कहते हैं, ठीक है। Microsporangium form the pollen sacs filled with the pollen grain. यही Microsporangium डेवलप होता है और फिर ये पोलन सैक बनाता है, और इसी पोलन सैक के अंदर एक बहुत सारे मैच्योर Pollen Grain का फॉर्मेशन करते हैं, ठीक है। उसके बाद एक Microsporangium कैसा होता है मेरे लल्ला? सर्कुलर होता है, गोल बनाया हम लोगों ने। इसके अंदर बहुत सारा होमोजेनस मास होता है, मेरिस्टेमेटिक सेल्स होती है जिनको हम स्पोरोजिनस टिश्यू कहते हैं। मेरिस्टेमेटिक सेल्स मतलब इसके अंदर प्रॉपर्टी होती है दे दनादन दे दनादन दे दनादन डिवाइड हो सकती है, और ये किससे घिरे होते हैं? एंथर वॉल से। हाउ मेनी एंथर वॉल से मेरे लल्ला? कितनी एंथर वॉल से? इतनी एंथर वॉल से ये स्पोरोजिनस टिश्यू घिरा हुआ रहता है। समझ में आ गई बात ना? आगे देखते हैं। प्राइमरी स्पोरोजिनस टिश्यूज के अंदर जो सेल्स हैं उन्हें हम माइक्रोस्पोर मदर सेल कहते हैं, ठीक है। सेम टू सेम यही स्ट्रक्चर हम लोग बात कर चुके हैं। आई डोंट थिंक सो कि इसमें क्लियर नहीं होगा। बाहर वाली एपिडर्मिस, उसके बाद एंडोथीशियम, उसके बाद मिडिल लेयर, उसके बाद मिडिल लेयर के जस्ट बाद टेप्टम, टेप्टम के बाद स्पोरोजिनस मदर, स्पोरोजिनस टिश्यू या माइक्रोस्पोर मदर सेल। कनेक्टिव जो दोनों लोब्स को कनेक्ट करता है। डन। हर लोब में दो स्पोरेंजियम्स होते हैं, Microsporangium, ठीक है। आगे बात करें, ठीक है, ये पूरा डायग्राम हमको क्लियर होना चाहिए, ये मैंने आपको बता के बना के भी बता दिया, ठीक है। नाउ सो एंथर की वॉल अगर हम देखें तो कौन सी लेयर होती है? सबसे लेयर बाहर होती है एपिडर्मिस। हमारे शरीर में भी एपिडर्मिस का काम क्या होता है मेरे बच्चों? एपिडर्मिस का काम होता है मैम प्रोटेक्शन देना। तो यहाँ पर भी प्रोटेक्शन देना एपिडर्मिस का ही काम है, ठीक है। उसके जस्ट बाद होती है एंडोथीशियम, जो कि सेल्यूलोज की बनी होती है, हाइग्रोस्कोपिक नेचर की होती है। जब ये ड्राई हो जाती है तो चिटक जाती है और सारे Pollen Grain उससे बाहर हो जाते हैं एंथर से। मिडिल लेयर जो होती है ये जस्ट आपके एंडोथीशियम के नीचे पाई जाती है और ये लेयर मैच्योरिटी पे डीजनरेट हो जाती है, ठीक है, एपिडर्मल सेल से, ठीक है, एपिडर्मल है, ठीक है। नाउ आगे देखते हैं टेप्टम। टेप्टम जस्ट स्पोरोजिनस टिश्यू के जस्ट ऊपर वाली लेयर है या एंथर वॉल की सबसे इनर लेयर होती है, ठीक है। इसमें बहुत डेंस, इनकी सेल्स में बहुत डेंस साइटोप्लाज्म होता है और एक से ज़्यादा सेल्स होती है, ये पॉलीप्लॉइडी सेल्स होती हैं, ठीक है। और इसका मतलब ये कि ज़्यादा न्यूक्लियस तो ज़्यादा डीएनए कंटेंट, ज़्यादा न्यूक्लियस तो ज़्यादा खाना देगी, ठीक है। हालांकि ये मजाक है, ऐसा होता नहीं है, ठीक है। नाउ स्पोरोजिनस टिश्यू क्या होता है? When anther is young, a group of compactly arranged homogeneous cell is called as sporogenous tissue. समझ में आ गई बात? तो क्या होता है कि जब अभी एंथर मैच्योर नहीं है, अभी ये सेल माइक्रोस्पोर बनाने के लिए रेडी नहीं है, तो इनकी जो सेल्स हैं इनको हम क्या कहते हैं? स्पोरोजिनस टिश्यू कह देते हैं। पर once anther is mature and it is ready to make the spores, then ये स्पोरोजिनस टिश्यू क्या बनाने लगेंगे मेरे बच्चों? ये मैच्योर हो जाएंगे एंड स्पोर मदर सेल बनाएंगे और फिर ये डिवाइड होगी और फिर Pollen Grain का फॉर्मेशन होगा, ठीक है। माइक्रोस्पोरोजेनेसिस, ठीक है, Formation of haploid microspore from the diploid spore mother cell inside the pollen sac by the meiotic division is called as microsporogenesis. Ma'am, ma'am ये क्या बोल गई हैं आप? अभी तक तो हमें एंथर समझ में आ गया, एंथर की लेयर समझ में आ गई, पर मैम अभी ये आपने जो बोला ना ये हमारे सर के ऊपर से चला गया, प्लीज हमको अच्छे से बताओ प्लीज मैम। आओ देखो, हम लोगों ने ये समझ लिया, हम लोगों ने ये समझ लिया कि एक माइक्रो जो स्पोरेंजियम होता है वो इस तरीके का है। चलो एक Microsporangium को हम बाहर निकाल लेते हैं, आओ मेरे लल्ला, ठीक है। एक Microsporangium को मैं बाहर निकाल लेती हूँ, निकाल लूँ, बोलो। ये मैंने Microsporangium को बाहर निकाल लिया, ठीक है। इस Microsporangium के अंदर मेरे बच्चों क्या भरा हुआ था? मैम भरा हुआ था स्पोरोजिनस टिश्यू, हाँ भरा हुआ था स्पोरोजिनस टिश्यू, ठीक है। अब क्या हुआ, अब हमने ये डिसाइड किया what is sporogenous tissue, it is compactly arranged mass of the cell. पर जब एंथर को अब डिसाइड किया एंथर ने कि अब हमें Pollen Grain बनाना है, तो ये सेल थोड़ी मैच्योर होंगी और इसकी एक सेल को हम क्या कहने लगते हैं, हम कहने लगते हैं microspore mother cell, microspore mother cell, ठीक है, ठीक है। क्या कहने लगते हैं इसको हम? Microspore mother cell. Microspore mother cell का फुल फॉर्म होता है MMC, microspore mother cell. Megaspore का भी यही होगा, कोई टेंशन नहीं। माइक्रोस्पोर से याद रखना मेरे बच्चों, जहां भी माइक्रो वर्ड आएगा उसका मतलब होता है Pollen Grain. समझ में आई बात? जब भी हम माइक्रोस्पोर की बात कर रहे हैं तो माइक्रोस्पोर का मतलब है Pollen Grain, ठीक है। अब हमने भाई हमने डिसाइड किया कि हमारे एंथर को अब तो Pollen Grain बनाना है, तो अब ये जो स्पोरोजिनस टिश्यू दिख रहा था इसकी सेल मैच्योर होंगी और माइक्रोस्पोर मदर सेल बन जाएंगी, कन्वर्ट हो जाएंगी, मैच्योर हो जाएंगी, ठीक है। कहाँ से न्यूट्रिशन मिल रहा है? टेपटम से तो मिल ही जाए। आगे बात करते हैं, अब ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना। माइक्रोस्पोर मदर सेल्स जो हैं ये हैं डिप्लॉइड, सारी सेल्स टू एन है बच्चों। ये सेल कैसी हैं बच्चों? टू एन। कैसी हैं बच्चों? टू एन, डिप्लॉइड सेल हैं। इसमें सबसे पहले करो आप मियोसिस वन, सबसे पहले आप करो मियोसिस वन।
डन। सबसे पहले इसमें क्या करो आप, मियोसिस वन। डन, कोई दिक्कत कोई परेशानी? मियोसिस वन कैसा डिवीजन होता है बताओ जरा मुझे। मैम मियोसिस वन एक रिडक्शनल डिवीजन है, ये आपको पता है। मियोसिस वन एक रिडक्शनल डिवीजन है, समझ गए बात को मेरी। मियोसिस वन रिडक्शनल डिवीजन है जिसकी वजह से एक जो आपकी माइक्रोस्पोर मदर सेल है, ध्यान से सुनो, रिडक्शनल डिवीजन है जिससे एक जो माइक्रोस्पोर मदर सेल है उससे क्या होगा बच्चों, एक माइक्रोस्पोर मदर सेल से दो बनेंगी हमारी हेप्लॉइड सेल्स। ये बन गई एक हमारी हेप्लॉइड सेल, पर अभी ये दोनों सेल्स अलग-अलग नहीं हुई हैं, अभी ये दोनों सेल्स अलग-अलग नहीं हुई हैं और ये अभी एक दूसरे से अटैच्ड हैं by the cellular mass. Cell है उसके चारों तरफ, अभी ये दोनों सेल्स अलग-अलग नहीं हुई हैं, ठीक है। मियोसिस वन जब आपने परफॉर्म किया, ध्यान से सुनो, जब आपने क्या किया, मियोसिस वन परफॉर्म किया तो आपको दो हेप्लॉइड सेल्स मिली। ध्यान से समझो मेरी बात। तो अभी ये जो दोनों सेल्स बनी है हमारे पास मियोसिस वन के बाद, अभी वो एक दूसरे से ज्वाइन ही है बाय द सेलुलर मास, अभी ये अलग-अलग नहीं है, तो इनको अच्छे से ज्वाइन करो, डॉट डैश डैश क्यों ज्वाइन किया, तो ये अभी ज्वाइन है, ठीक है, डन है। अब इसमें क्या होगा मेरे बच्चों, मियोसिस टू, ठीक है, इसमें क्या होगा, मियोसिस। अच्छा एम वन को माइटोसिस मत समझ लेना, लेना रे, समझ में आई बात, तुम लोग समझते भी बहुत ज्यादा हो, ठीक है। सो मियोसिस टू करो। मियोसिस टू कैसा डिवीजन पढ़ाया है मैंने आपको? अब बोलो मैडम हमें कुछ नहीं पढ़ाया आपने, बेटा ग्यारहवीं में पढ़ाया है सब आपको, सेल डिवीजन मियोसिस का लेक्चर जाके देखो, सब समझ में आ जाएगा। मियोसिस टू एक प्रकार का इक्वेशनल डिवीजन है जिससे दो हेप्लॉइड सेल से सेम टू सेम चार हेप्लॉइड सेल्स बनेंगी। तो चलो आओ बनाओ, किस बात की देर है, वेटिंग फॉर द क्रिसमस क्या, ठीक है। ये आपने चार हेप्लॉइड सेल्स बनाई, ठीक है, चार हेप्लॉइड सेल्स बनाई, पर मेरे बच्चों अभी भी ये क्या है, ज्वाइन है, अभी भी ये अलग नहीं हुए हैं, ठीक है। सो ये जो आपके चार हेप्लॉइड सेल्स बने इनको हम कहते हैं माइक्रोस्पोर, ठीक है। तो आपके एंथर के अंदर अभी चार स्पोर एक माइक्रोस्पोर मदर सेल से बन चुके हैं, रेडी हैं, ठीक है। पर अभी ये माइक्रोस्पोर नहीं बन पाए हैं क्या, Pollen Grain, समझ में आई बात। अभी ये माइक्रोस्पोर नहीं बन पाए हैं क्या, Pollen Grain, समझ में आई बात। तो गैमीट नहीं बना, अभी इसमें डेवलपमेंट नहीं हुआ। अच्छा याद करिए वो दिन, माइक्रोस्पोर बन चुके हैं आपके, और यही माइक्रोस्पोर जो हैं ये डेवलप होंगे और क्या बनाएंगे बच्चों, ये बनाएंगे आपके मैच्योर Pollen Grain. डन है। अब ध्यान से समझो मेरी बात, माइक्रोस्पोर बना रहा है कौन, एंथर। माइक्रोस्पोर, स्पोर याद है आपको, याद है आपको, याद है कि नहीं याद है, कुछ याद है कि नहीं याद है आपको? अगर आप लोगों ने ढंग से इलेवेंथ क्लास पढ़ी होगी मेरे बच्चों तो आपको याद आ जाएगा। क्या याद आ जाएगा वो देखो, एक स्ट्रक्चर होता है जिसे हम कहते हैं स्पोरोफाइट।
ठीक है, स्पोरोफाइट क्या बनाते हैं? स्पोरोफाइट वो स्ट्रक्चर बनाते हैं जिन्हें हम कहते हैं स्पोर। ठीक है, स्पोरोफाइट वो स्ट्रक्चर बनाते हैं जो स्पोर, स्पोरोफाइट वो स्ट्रक्चर है जो स्पोर बनाते हैं। अब अगर आपसे पूछा जाए कि बताइए एंजियोस्पर्म में, बताइए हमें एंजियोस्पर्म में, में स्पोर कौन बनाता है, तो आप बोलोगे एंथर। एंथर बनाता है। और एंथर किस में होता है? एंजियोस्पर्म में स्पोर कौन बनाता है? स्पोर बनाने वाले प्रोसेस को हम कहते हैं, इस स्ट्रक्चर को हम स्पोरोफाइट कहते हैं। एंजियोस्पर्म में स्पोर कौन बनाता है? एंथर बनाता है कि नहीं बनाता है? और एंथर किसके पास होता है? फ्लावर में। और फ्लावर कहाँ खिलते हैं? मैच्योर ट्री में, मैच्योर प्लांट में, मैच्योर प्लांट में। डन। तो अगर मैं बोलूं कि एक प्लांट, ध्यान से समझना, अगर मैं बोलूं कि मुझे जो ये एक प्लांट दिख रहा है इसमें स्पोरोफाइट क्या है, what is the sporophyte and gametophyte, ध्यान से समझना, what is the gametophyte. Sporophyte और गैमीटोफाइट में क्या अंतर है? है? What is the difference between sporophyte and gametophyte? बोलो ध्यान से, क्या बोला मैंने? है? गैमीटोफाइट वो स्ट्रक्चर है जो गैमीट बनाते हैं। अभी हमने गैमीट नहीं बनाया, अभी तो हमने स्पोर बनाया। स्पोर कौन बनाता है? एंथर बनाता है। एंथर कहाँ होता है? फ्लावर में। फ्लावर कहाँ होता है? मैच्योर प्लांट में। तो अगर मैं बोलूं कि इस पूरे प्लांट में स्पोर कहाँ बनते हैं, तो स्पोरोफाइट में। स्पोरोफाइट क्या है भैया? फ्लावर है ना। स्पोरोफाइट कहाँ बनते हैं? फ्लावर के अंदर। तो मैच्योर जो प्लांट बॉडी आपके एंजियोस्पर्म में दिख रही है वो स्पोरोफाइटिक बॉडी है। समझ में आई बात? एंजियोस्पर्मिक प्लांट में जो प्लांट बॉडी आपको दिखाई दे रही है वो है स्पोरोफाइटिक, क्योंकि जो स्पोर होते हैं वो मेन प्लांट बॉडी में ही बन रहे हैं। गैमीटोफाइट क्या है वो मैं आपको बाद में बताऊंगी, ठीक है। समझ में आई बात? तो स्पोरोफाइटिक स्ट्रक्चर कौन सा है बताओ मुझे? एंजियोस्पर्म में स्पोरोफाइटिक स्ट्रक्चर क्या है? एंथर, ठीक है। माइक्रोस्पोर बन गया है, डन है, कोई दिक्कत कोई परेशानी तो नहीं, डन। अब समझो माइक्रोस्पोर कितने बने हैं? चार। अब इसमें से एक माइक्रोस्पोर उठाओ, तो एक मैग, एक माइक्रोस्पोर मदर सेल से हमारे पास चार माइक्रोस्पोर बनते हैं, ठीक है। अब हम उठाने वाले हैं क्या? अब हम उठाने वाले हैं क्या? एक माइक्रोस्पोर को, डन, ठीक है। चलो, सो हमारे पास एक थी माइक्रोस्पोर मदर सेल, ठीक है, डन। रो रही थी मुझे बच्चे पैदा करने हैं, तो इसने चार माइक्रोस्पोर बनाए, one two three four, four microspore, ठीक है। इसने कितने माइक्रोस्पोर बनाए बच्चों? फोर। इसमें से एक माइक्रोस्पोर उठा लो, उठा लो, ये वाला बीच वाला उठाते हैं ना, थोड़ा बराबर रहेगा। एक माइक्रोस्पोर उठा लिया, उठा लिया आपने, कोई टेंशन तो नहीं। अब इस माइक्रोस्पोर में ध्यान से देखो, इस माइक्रोस्पोर में कितना न्यूक्लियस है बच्चों? एक। डन है ना? एक। इस माइक्रोस्पोर में कितना न्यूक्लियस है? एक है, वन न्यूक्लियस।
ठीक है, डन। अब हमको व्हाट इज द ऑब्जेक्टिव, हमने अभी माइक्रोस्पोर बना लिया है और इन्हीं माइक्रो ऑब्जेक्टिव क्या है हमारा, हमारा ऑब्जेक्टिव मैम ये है कि हमें इन माइक्रोस्पोर को कन्वर्ट करना है किसमें, हमको इस माइक्रोस्पोर में कन्वर्ट करना है Pollen Grain में। ठीक है, समझ में आई बात। माइक्रोस्पोर Pollen Grain नहीं होता। जिन लोगों को ये लगता है कि माइक्रोस्पोर ही Pollen Grain है, जी नहीं, माइक्रोस्पोर जो है वो अंडर डेवलप्ड फॉर्म है Pollen Grain का। हमें माइक्रोस्पोर को Pollen Grain बनाना है रे, कैसे बनाएंगे? हमने माइक्रोस्पोर को Pollen Grain बनाना है, चार माइक्रोस्पोर बने, एक ले लिया हमने, उसमें एक न्यूक्लियस पड़ा हुआ है, एक ही लिया है, सारे नहीं लिए हैं हमने, सिर्फ ये वाला लिया है, डन। ये वाले को लिया, इसमें एक न्यूक्लियस पड़ा हुआ है। नाउ मेरे बच्चों इसमें करो माइटोसिस, माइटोसिस क्या करो, माइटोसिस करो, माइटोसिस। माइटोसिस करोगे तो क्या होगा बोलो मुझे, माइटोसिस होगा मैम तो इसमें दो न्यूक्लियस बनेंगे, एक ये हो गया और एक ये हो गया, ठीक है, डन। अब यही जो न्यूक्लियस है ये अपने चारों तरफ ऐसे एक प्लाज्मा मेम्ब्रेन बना लेगा। क्या दिख रहा है, क्या दिख रहा है, ध्यान से देखो क्या बोल रही हूँ मैं, क्या दिख रहा है तुम्हें मैम? ये एक न्यूक्लियस, यहाँ पर microspore mega microspore mother cell से हमें माइक्रोस्पोर बनाने में कितने माइटोसिस करने पड़े, ये एक माइक्रोस्पोर बनाने में हमको कितने मियोसिस करने पड़े, माइटोसिस बोल रही हूँ, दो हमें करना पड़ा, एक मियोसिस, वन मियोसिस, वन मियोसिस कर लिया, ये वन मियोसिस, बोलो वन मियोसिस किया, वन मियोसिस हो गया है। हमको एक माइक्रोस्पोर मदर सेल से चार माइक्रोस्पोर बनाने में हमको यहाँ लिखना चाहिए था ना यार, तुम लोग बताते नहीं हो यार कुछ, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। हमने यहाँ पर वन मियोसिस किया, ठीक है, ये हो गया मेरा एक मियोसिस। एक मियोसिस से चार माइक्रोस्पोर मिले, एक माइक्रोस्पोर को मैंने उठाया और उसमें एक माइटोसिस किया, वन, पहला mitosis, this is the first mitosis, first mitosis किया। अब जब मैंने फर्स्ट माइटोसिस किया, माइटोसिस कैसा डिवीजन है रे बोलो मुझे मैडम, माइटोसिस तो इक्वेशनल डिवीजन होता है, माइटोसिस तो इक्वेशनल डिवीजन होता है, ठीक है। माइटोसिस कैसा डिवीजन है मेरे लल्ला, ये एक इक्वेशनल डिवीजन होता है। मतलब अगर वन न्यूक्लियस है, मतलब ये कैसा ही चार हैप्लॉइड बने हैं ना, चार हैप्लॉइड, ठीक है, ये हैप्लॉइड न्यूक्लियस है, तो इसमें दो इक्वल हैप्लॉइड न्यूक्लियस वाले बनेंगे और थोड़े समय के बाद ये वाला जो न्यूक्लियस है ये अपने चारों तरफ प्लाज्मा मेम्ब्रेन बना लेगा। तो ये तो एक बड़ी सेल है जिसके अंदर एक छोटी सेल तैर रही है, ठीक है, तो एक बड़ी सेल के अंदर एक छोटी सेल जो है तैरने लगती है। बड़ी वाली सेल्स को, सेल को हम कहते हैं वेजिटेटिव सेल, बड़ी वाली सेल को हम कहते हैं वेजिटेटिव सेल और छोटी वाली सेल को हम कहते हैं जनरेटिव सेल, जनरेटिव सेल।
समझे मेरे लल्ला? जनरेटिव सेल, जनरेटिव सेल मतलब फ्यूचर में बहुत बड़ा काम करने वाली है, ठीक है। देखो मेरे लल्ला, ये बन चुका है तुम्हारा pollen grain. This structure is called as pollen grain बच्चों, बन चुका है Pollen Grain. समझ में आई बात? अब आपका एंथर डेहिसेंस होगा, एंथर फटेगा और आपके Pollen Grain जो है वो रिलीज हो जाएंगे, ठीक है। 60% Pollen Grain जो है, 60% एंजियोस्पर्म में, ध्यान से सुनो, 60% एंजियोस्पर्म्स में ऐसे ही Pollen Grain रिलीज हो जाते हैं। 60% एंजियोस्पर्म में ऐसे ही Pollen Grain रिलीज हो जाते हैं। और फिर आगे की प्रोसेस, जब वो वहां पहुंच जाते हैं फूल के पास, फ्लावर के पास, स्टिग्मा में उनके, तब ये आगे का काम करते हैं। पर 40% एंजियोस्पर्म्स में क्या होता है वो देखो, ठीक है। 60% एंजियोस्पर्म में Pollen Grains आर रेडी है, Pollen Grains आर रेडी, जिसमें एक वेजिटेटिव सेल है, एक जनरेटिव सेल है। जो वेजिटेटिव सेल खाना देगी, ले तू ले तू ले, जनरेटिव सेल क्या करेगी? तो 60% एंजियोस्पर्म में Pollen Grain वही है, ठीक है। पर और Pollen Grain जो है आगे का काम तब करेंगे जब वो स्टिग्मा में रिलीज हो जाएंगे, मतलब फीमेल पे पहुंच जाएंगे। 40% एंजियोस्पर्म में क्या होता है वो देखिए। 40% एंजियोस्पर्म्स में क्या होता है वो अभी हमको सीखना है। आइए देखते हैं ना क्या होता है। सबसे पहले मुझे स्ट्रक्चर देखना पड़ेगा। Okay, black and purple colours भी तो देखना है ना यार, कलर्स का ही तो खेल होता है बायो में। सो, ये मेरे पास पड़ी हुई है एक जनरेटिव सेल, पूरा लेबल कर लें एक बार, लेबल कर लेते हैं हम लोग। सो, ये पड़ी हुई है मेरे पास एक वेजिटेटिव सेल, ये पड़ी है एक वेजिटेटिव सेल जो खाना पीना देती है, कोई काम धाम नहीं है इसके, ठीक है। और ये पड़ी है एक जनरेटिव सेल, जनरेटिव सेल, ठीक। 60% तो आगे का काम कब करेंगे, जब वो स्टिग्मा के पास चले जाएंगे उड़ते हुए, बी के थ्रू, पानी के थ्रू, हवा के थ्रू। पर 40% कैसे काम करेंगे वो आपको जानना है। ये अब ये जो इनकी जनरेटिव सेल आपको दिखाई दे रही है, इसमें होगा माइटोसिस फिर से, और कौन सा माइटोसिस है, ये है सेकेंड माइटोसिस। फर्स्ट माइटोसिस कहाँ हुआ था रे बताओ मुझे? फर्स्ट माइटोसिस हुआ था यहाँ पर, समझ में आई बात? फर्स्ट माइटोसिस कहाँ हुआ था यहाँ पर, सेकेंड माइटोसिस होगा आपका यहाँ पर। डन हो गई इतनी बात। सेकेंड माइटोसिस होगा तो क्या होगा, सेकेंड माइटोसिस होगा तो क्या होगा, बोलो मेरी बात, क्या बोल रही हूं मैं। सेकेंड माइटोसिस जब होगा तो ये जो आपकी जनरेटिव सेल है ये दो फिर सेल्स में टूट जाएगी, और ये जो सेल्स इसके दिखाई दे रहे हैं ये है मेल गैमीट्स, ये है मेल गैमीट, ये है मेल गैमीट, ठीक है। और यही मेल गैमीट जो है ये फर्टिलाइजेशन में पार्ट लेंगे, ठीक है। और ये क्या है आपकी वेजिटेटिव सेल, वेजिटेटिव सेल। समझ में आ गई बात। और ये पूरा structure is the pollen grain. और ये कहानी कब हुई, ये पहले से हो गई। 40% एंजियोस्पर्म्स में ये कहानी अपने आप ही यूं ही हो जाती है, ठीक है। पर 60% एंजियोस्पर्म में ये कहानी जब वो वहां पहुंच जाते तब होती है। डन। अब आपसे ये सवाल पूछा जा सकता है कि बताइए कि एक मैच्योर Pollen Grain को मैच्योर या मेल गैमीट्स बनाने में एक माइक्रोस्पोर से दो मेल गैमीट बनाने में हमको कितने माइटोसिस और मियोसिस करने हैं? तो हमें एक, जो एक ध्यान सुनो, एक मेगास्पोर मदर सेल से, या मैं कहूँ कि एक पूरे मैच्योर Pollen Grain बनाने के लिए, वो मैच्योर Pollen Grain बना हुआ है एकदम मैच्योर, अब रेडी है पूरा काम करने के लिए, तो क्या करना पड़ेगा? एक मैच्योर Pollen Grain करने के लिए हमें एक मियोसिस करना होता है। NEET का ये बड़ा फेवरेट सवाल है। एक मियोसिस और दो माइटोसिस करने होते हैं। समझ में आई बात? फॉर द फॉर्मेशन ऑफ, ध्यान से सुनो, for the formation of a mature pollen grain, ठीक है, हमें एक मैच्योर Pollen Grain बनाने के लिए एक मियोसिस और दो माइटोसिस करने होते हैं। स्टार लगाओ, स्टार लगाओ, NEET का बहुत ही फेवरेट सवाल है ये, बहुत फेवरेट सवाल, ठीक है। समझ में आई बात? क्या क्या किया, क्या क्या किया, देखो तुम ध्यान से सुनो, ध्यान सुनो। हमारे पास बहुत सारे स्पोरोजिनस टिश्यू थे, इनको मैच्योर Pollen Grain बनाना था, ठीक है। स्पोरोजिनस टिश्यू में होते हैं माइक्रोस्पोर मदर सेल। माइक्रोस्पोर से याद रखना है, माइक्रोस्पोर ही Pollen Grain बनाते हैं, माइक्रोस्पोर Pollen Grain नहीं है, पर ये मैच्योर होगा तब ये Pollen Grain बनेगा। अब आपको क्या करना है, ये माइक्रोस्पोर मदर सेल में सबसे पहले एक सेल में आपने कराई मियोसिस वन, मियोसिस वन से पहला मियोसिस वन हुआ तो दो सेल बनी, दूसरा मियोसिस टू हुआ तो चार हेप्लॉइड सेल बनी। ये चारों हेप्लॉइड सेल को हम माइक्रोस्पोर कहते हैं, पर अभी हमको एक ही से काम है। एक माइक्रोस्पोर लिया हमने, एक माइक्रोस्पोर हमने लिया और उसमें कराया पहला माइटोसिस। पहले माइटोसिस से हमें एक ही सेल के अंदर एक और सेल मिली, ठीक है। एक्चुअली वो दोनों न्यूक्लियस अलग अलग नहीं हो पाए, वो एक ही सेल के अंदर उसने अपना प्लाज्मा मेम्ब्रेन स्वयं बना लिया, वहीं पे बना लिया, अलग नहीं हो पाई। तो एक सेल हो गई वेजिटेटिव सेल, दूसरी सेल हो गई जनरेटिव सेल, ठीक है। अब ये सिक्सटी परसेंट जो आपके एंजियोस्पर्म्स हैं, जो फ्लावर बनाते हैं, सीड बनाते हैं, फ्रूट बनाते हैं, उनमें यही Pollen Grain है। और बाकी की जो कहानी जो हमने यहाँ पर पढ़ी है, ये कब करेंगे, जब वो स्टिग्मा में पहुंच जाएंगे। पर 40% एंजियोस्पर्म में ये और मैच्योरिटी जाते हैं, वहीं पर बिना गए ही, स्टिग्मा में गए ही बिना। ये जनरेटिव सेल में फिर से माइटोसिस होता है और दो मेल गैमीट बनते हैं, और ये है एक मैच्योर Pollen Grain, और ये फीमेल में रिलीज कर दिया जाता है, और फिर जो है ये मेल गैमीट जो है डबल फर्टिलाइजेशन करने के लिए रेडी है। इतनी कहानी क्लियर हो गई। So we have done with the mature pollen grain. पर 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 इससे अभी कहाँ जाना है, अभी ये कहाँ है, अभी ये अपने आप हुआ, अभी फीमेल के पास नहीं, सिक्सटी परसेंट वाले तो फीमेल के पास जाएंगे तो होगा, पर अभी ये क्या हुआ, अभी मैच्योरिटी इसकी कम है, ठीक है। अब भैया इसकी शादी होने वाली है, लड़का अपना जवान हो गया है, ठीक है, तो इसको थोड़े कपड़े वपड़े पहनाओ। इसको मैंने कपड़े पहनाए, ध्यान से सुनो, इसको थोड़े से कपड़े पहनाओ यार, बिना कपड़े पहनाए काम नहीं चलेगा।
इसको थोड़े से कपड़े पहनाओ और इसके ऊपर बेटा ऐसे कुछ परतें चढ़ाओ, इसे थोड़े से कपड़े पहनाओ और इसके ऊपर थोड़ी सी परतें जमाओ, ठीक है। अभी ये मैच्योर तो हो गया है पर अभी इसको थोड़ा सा सजाना पड़ेगा, ठीक है, थोड़ा सा इसको सजाना पड़ेगा। इसको थोड़े से कपड़े पहना दो, ठीक है। अभी मैं इसको लेबल बाद में करूंगी, साफ सफाई से लेबल करती हूँ, ठीक है। इसको थोड़े से कपड़े पहनाओ अभी, ठीक है। कपड़े के ऊपर एक और कपड़ा पहनाओ यार, ऐसे थोड़ी मानेंगे। इसके ऊपर थोड़ा एक और कपड़ा पहनाओ, ठीक है। ये कपड़ा एक और पहनाया मैंने। अब सब लोग ध्यान से देखो ये क्या कर रही हूं मैं, ठीक है। ये शादी करने जा रहा है फीमेल के पास, इसको थोड़े से कपड़े पहनाने पड़ेंगे। चलिए लेबल करते हैं इसको हम लोग, लेबल करते हैं इसको हम लोग। आइए देखते हैं ध्यान से। सो आप देखो ये जो बाहर वाली लेयर आपको पोलन, ये Pollen Grain बन के रेडी हो चुका है हमारा। ये Pollen Grain 60% एंजियोस्पर्म में ये कहानी तब होगी जब वो स्टिग्मा के पास पहुंचेंगे। यहाँ पर हम मान चुके हैं कि अभी स्टिग्मा पे नहीं पहुंचा, ये वो वाले एंजियोस्पर्म है जो 40% वाले, ये पहले से ही Pollen Grain रेडी करके जाएंगे। बाहर वाले जो आपकी लेयर होती है इसे हम कहते हैं एक्साइन। मैच्योर Pollen Grain के सबसे आउटर वाली जो लेयर होती है इसे हम कहते हैं एक्साइन। एक्साइन एक बहुत ही टफ टफ सब्सटेंस से बनी होती है जिसको हम कहते हैं स्पोरोपोलेनिन। ध्यान से सुनो, जिसे ना कोई काट सके, ना एसिड, ना एल्कलाई, ना टेम्परेचर, ना ठंडा, कोई ट्रीटमेंट इसे मार नहीं सकता, काट नहीं सकता। It is extremely resistant material in the earth. समझ में आई बात? It is extremely resistant material in the earth. ये याद रखना, ये एक्सट्रीमली रेजिस्टेंट मटेरियल है मेरे बच्चों, अर्थ का ये सबसे एक्सट्रीमली रेजिस्टेंट मटेरियल है, ये आपको याद रखना है मेरी बात। समझ में आई बात? इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, ओला हो, पाला हो, गर्मी हो, ठंडा हो, एल्कली हो, एसिड हो, टेम्परेचर हो। इसीलिए इसीलिए Pollen Grain जो है ये फॉसिलाइजेशन का बेस्ट एग्जाम्पल है। आपको पता है करोड़ों सालों के बाद भी इन्हें कुछ नहीं होता, क्योंकि इन्हें डिग्रेड करने वाला कोई पैदा ही नहीं हुआ है। स्पोरोपोलेनिन की वजह से ये करोड़ों सालों तक ऐसे ही प्रिजर्व रहते हैं। तो मैडम इसके जनरेट ये जो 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 दो सेल मेल गैमीट कैसे बाहर निकलेंगे? ये ऐसे बाहर निकलेंगे, यहाँ पर बीच बीच में छेद होता है एक्साइन के, और इन छेद को हम कहते हैं जर्म पोर, ठीक है। अब देखो इनको कोई तोड़ तो सकता नहीं है, इनको कोई तोड़ तो सकता नहीं है, तो ये खुद ही जगह दे देते हैं कि तुम चले जाओ, निकल जाओ यहाँ से, ठीक है। उसके बाद अंदर वाली जो लेयर होती है इसे हम कहते हैं इंटाइन, ये सॉफ्ट होती है। और उसके बाद ये क्या हो गए हमारे बच्चों, these are the gamete. कौन से गैमीट? Male gamete. ये कौन सी सेल है? वेजिटेटिव सेल, वेजिटेटिव सेल, ठीक है। और ये है बच्चों हमारा रेडी हो गया है अपना, ठीक है, अपना लौंडा जवान हो गया है शादी करने के लिए। और ये है आपका structure of mature pollen ग्रेन, ठीक है। हालांकि मैच्योर Pollen Grain वही स्ट्रक्चर था जो बनाया था, बस उसके ऊपर आपको लेयर चढ़ानी थी। डन हो गया, डन है, मजा आया, मजा आया कि नहीं आया बोलो, ठीक है। और इस प्रोसेस को, ठीक है, डन हो गया। Pollen Grain, Pollen Grain जो है it represents the male gametophytes, ठीक है। अच्छा अब समझो, समझो ध्यान से। सो, यहां पर आपको देखना है कि जो आपका मेन प्लांट बॉडी होती है एंजियोस्पर्म में, main plant body is the main plant body is the sporophyte. पर यहां पर मैम आप हमको बताओ गैमीट कौन बना रहा है, बताओ मुझे, बताओ मुझे। माइक्रोस्पोर बनाते हैं आपके स्पोरोफाइट, ध्यान से समझो। माइक्रोस्पोर कौन बना रहा है बच्चों? माइक्रोस्पोर, मेगास्पोर ये कौन बनाता है? माइक्रोस्पोर, मेगास्पोर बनाते हैं, एंथर मैडम बनाता है और आपका ओवरी बनाती है, ठीक है, वो छोड़ो। माइक्रोस्पोर कौन बना रहा है? स्पोरोफाइट। पर यही माइक्रोस्पोर जब कन्वर्ट होता है Pollen Grain में तो हम इसे गैमीट कह सकते हैं। तो Pollen Grain के अंदर ही गैमीट होता है, तो Pollen Grain को हम क्या कहते हैं? गैमीटोफाइट। समझ गए? होल प्लांट बॉडी को हम कहते हैं भैया क्या? होल प्लांट बॉडी में एंथर को क्या कहते हो? स्पोरोफाइट, और Pollen Grain को कहते हो गैमीटोफाइट। समझे? समझे मेरी बात? क्योंकि Pollen Grain के अंदर ही है ना गैमीट, तो जिस स्ट्रक्चर के अंदर गैमीट होता है उसको गैमीटोफाइट कहते हैं। Pollen Grain के अंदर गैमीट है तो गैमीटोफाइट कौन सा हो गया रे, बोलो मुझे। Pollen Grain के अंदर गैमीट है तो गैमीटोफाइट हो गया आपका Pollen Grain. अगर स्पोर किस, माइक्रोस्पोर किसके अंदर बन रहे हैं? एंथर के अंदर, तो एंथर जो है वो क्या हो गया? स्पोरोफाइट। अब एंथर क्या होता है? फ्लावर। फ्लावर कहाँ होता है? ट्री में। तो जो प्लांट बॉडी आपको एंजियोस्पर्म में दिखती है वो स्पोरोफाइट होती है। स्पोरोफाइट स्पोर बनाता है। स्पोर कहाँ होते हैं? स्पोर कहाँ होता है? फ्लावर में। फ्लावर कहाँ होता है? ट्री में। ट्री क्या है? स्पोरोफाइट, ठीक है। लोअर प्लांट में क्या होता है वो आपको इलेवेंथ क्लास में पढ़ना है, ठीक है। इलेवेंथ क्लास के लेक्चर्स लगा के देखो। डन हो गया इतना बात, आगे बढ़े। सो गैमीटो Pollen Grain जो होते हैं गैमीटोफाइट, स्पोरोफाइट कौन होता है? प्लांट होता है, ठीक है। They are spherical in structure measuring about twenty, यार मुझे ऐसा लग रहा है पीछे आ गई क्या, नहीं सही है, ठीक है। So they are spherical in structure measuring about 25 to 50 micrometer के होते हैं। Cell wall of pollen grain are called as sporoderm. Exine intine को हम सेल वॉल कहते हैं, ठीक है। दो स्पोरोडर्म होते हैं, एक्साइन और इंटाइन, ये हो गया एक्साइन, ये हो गया इंटाइन, ठीक है। ध्यान से देखो। और सेल में होता है एक बड़ा सा वैक्यूल, ठीक है। सेल में क्या होता है? बड़ा सा वैक्यूल होता है। उस बड़े से वैक्यूल के बारे में भैया प्लांट सेल है तो यहाँ पे वैक्यूल बना लो यार, नहीं तो फिर तुम बोलोगे मैडम आपने प्लांट सेल में वैक्यूल क्यों नहीं बनाया। आओ वैक्यूल बना लो, एक बड़ा सा वैक्यूल बना के रखो, नहीं क्योंकि प्लांट की किसी भी सेल में वैक्यूल तो होना जरूरी ही है। समझ गए ना बात को, हैं, समझ गए ना बात को, ठीक है। आओ अब देखते हैं आगे बढ़े। एक्साइन क्या होता है? एक्साइन, Okay, exine, it is the hard outer layer, ये सबसे हार्ड आउटर लेयर होती है, स्पोरोपोलेनिन से बनी होती है, हाई टेम्परेचर में रेजिस्ट कर सकती है, इसको एसिड अल्कलाई से कोई फर्क नहीं पड़ता, इसको कोई एंजाइम तोड़ फोड़ नहीं सकता। आगे देखें, बहुत सालों तक जमीन में दबे रहने के बावजूद इनको कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। ये बहुत हार्ड होते हैं और बहुत हजार्ड, हजार्डस, हजार्ड, हजार्डस एनवायरनमेंट में भी सर्वाइव कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद ध्यान से देखो, fascinating array of the pattern and design which is of the taxonomic significance. ये एक्साइन अलग अलग Pollen Grain अलग अलग प्रकार के होते हैं, जिसका आ, मैं ये कहूँ इवोल्यूशनरी सिग्निफिकेंस, यार इसका एक्साइन ऐसा होगा तो ये ऐसा है, ठीक है। It has prominent aperture called germ pollenin, यहाँ पर स्पोरोपोलेनिन नहीं होता और यहाँ से मेल गैमेट बाहर आते हैं। डन। इंटाइन ये सेलुलोज की बनी होती है और सॉफ्ट होती है और पैक्टिन की बनी होती है। यहाँ पे मैंने लिखा नहीं बट मुझे लिखना चाहिए। इंटाइन बनी होती है सेलुलोज की, इंटाइन बनी होती है सेलुलोज की और पैक्टिन की। डन। इंटाइन बनी होती है सेलुलोज की और पैक्टिन की। डन हो गई इतनी बात। आगे बढ़े हम लोग। Cytoplasm of pollen grain is surrounded by the plasma membrane, ठीक है। So look at this haploid nucleus. अब यही न्यूक्लियस डिवाइड हुआ था तो क्या बना था, जनरेटिव और वेजिटेटिव, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, पोलन एनर्जी, पोलन एलर्जी, आइए देखते हैं क्या है। तो जिन Pollen Grain को हम समझते थे कि बहुत ही लाइट वेटेड स्ट्रक्चर है, मतलब नहीं नहीं जितने जिन Pollen Grain को हम समझते थे बड़ा भारी है क्योंकि उसके अंदर एक्साइन है, एंटाइन है और ये है वो है, पर उसके बावजूद क्या आपको पता है कि Pollen Grains जो होते हैं ये बहुत ही लाइट वेट के स्ट्रक्चर होते हैं। कई बार तो किसी किसी स्पीशीज के Pollen Grain आपको नेकेड आई से दिखाई भी नहीं देते, वो इधर उधर घूमते रहते हैं, आपके रेस्पिरेटरी ट्रैक से अंदर चले जाते हैं और फिर आपको बहुत ज़्यादा कष्ट देते हैं। इससे आपको रैशेस, खुजली, बुखार, डायरिया, इन्फ्लामेशन, नाक बहना, आंखों से आंसू आना, दर्द होना, कष्ट होना, बहुत सारी प्रॉब्लम शुरू हो सकती हैं। Pollen grains of many species cause severe allergies of bronchial afflictions, मतलब ब्रोंकियल आपको रेस्पिरेटरी ट्रैक में कष्ट होने लगता है। ब्रोंकियस का किसका पास्ट है? ब्रोंकाइस रेस्पिरेटरी सिस्टम का। It often leads to the chronic respiratory disorders. Chronic respiratory disorders का मतलब ये है कि बहुत समय तक उन Pollen Grain के कॉन्टेक्ट में रहने की वजह से धीरे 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 करके ये आपके लंग्स के एल्वियोलाइज को डैमेज करने लगते हैं। It causes the asthma and bronchitis, inflammation in the bronchioles and bronchi, ठीक है। आगे बात करें, अगर इन्फ्लामेशन होगा तो आप सांस लोगे तो आपको दर्द होगा और आप सही तरीके से सांस नहीं ले पाओगे। एमरांथस, देखो गाजर घास बहुत ही भयंकर घास है यार, इसके Pollen Grain बहुत खतरनाक होते हैं। एमरांथस इसके बहुत खतरनाक होते हैं। चीनोपोडियम, ये सारे आपको नालियों के किनारे दिखते हैं और इन घासों से आपको दूर रहना चाहिए। इवन आपको पता है कि अगर इनको आप छुएंगे ना तो आपके हाथों में खुजली होने लगेगी, तो दे-, गौर से देख लीजिए इनको, इनको देख लीजिए और इनसे दूर रहा करिए। जो नालियों के किनारे लगे रहते हैं ना पे-, पेड़ वेड़, कई बार मैंने ऐसा देखा है कि मेरे गार्डन में ऐसे अनवांटेड वीड्स उग जाती हैं और फिर मैं उनको साफ करने जाती हूँ, थोड़ी देर के बाद मुझे खुजली होने लगती है। ये Pollen Grains जो होते हैं they are, they releases allergen, जिसकी वजह से आपको खुजली होने लगती है, तो इससे इनसे आप दूर रहा करिए, ठीक है।
पोलन प्रोडक्ट्स देखते हैं, हर Pollen Grain खराब हो ये ज़रूरी नहीं है, बहुत सारी इससे चीज़ें बनती हैं यार, देखो ध्यान से। Pollen Grains जो होते हैं ऑब्वियसली इसके अंदर दो गैमीट्स होते हैं, वेजिटेटिव सेल्स का न्यूट्रिएंट्स होता है, बहुत सारी चीज़ें अच्छी होती हैं, सेलुलोज और पैक्टिन की इंटाइन होती है, तो इसके अंदर ये बहुत ही रिच इन न्यूट्रिएंट होते हैं। पोलन का कंजम करने से जो होते हैं एनर्जी बहुत बढ़ती है, जो घोड़े रेस में दौड़ते हैं उन्हें हम Pollen Grain कैप्सूल्स देते हैं, ठीक है। Pollen Grain को जो है टैबलेट सिरप के फॉर्म में आपको आसानी से मिल जाते हैं मार्केट में, ठीक है। पोलन वायबिलिटी की बात करते हैं, कितने दिन ये जिंदा रहते हैं, इनकी कोई वायबिलिटी नहीं है रे, बहुत लंबा जिंदा रहते हैं, क्योंकि वो जो एक्साइन है ना वो टूटता नहीं है। The period for which the pollen grain retain the ability to germinate on the landing on the stigma is called as called as pollen viability, ठीक है। मतलब ये है कि ऐसा किसी भी Pollen Grain की वो एबिलिटी कि जब वो स्टिग्मा के अंदर घुसकर फर्टिलाइज कर ले, वो होती है उसकी viability. Highly variable depend on the condition, क्या कंडीशन में वो है उस पर डिपेंड करता है, बहुत सारे खराब हो जाते हैं, बहुत सारे नहीं होते। 30 मिनट्स हाफ एन आवर की होती है पोलन वायबिलिटी किसकी, राइस एंड वीट की, और सेवरल मंथ हो सकती है दालों वालों की, रोजेसी रोज वालों की, और आलू और बैंगन वालों की, सोलेनेसी फैमिली, ठीक है। पोलन बैंक्स क्या होते हैं, अच्छी ब्रीड के प्लांट जो होते हैं जिनके सीड्स अच्छे होते हैं उनको स्टोर करके रख लिया जाता है, जैसे सीमेंट स्टोर कर लेते हैं ना वैसे इसे भी, ठीक है। कहाँ रखते हैं, 196 डिग्री लिक्विड नाइट्रोजन में, और फिर इन्हीं Pollen Grain का इस्तेमाल हम प्लांट ब्रीडिंग में करते हैं। समझ में आ गई बात। लुक एट दिस, क्या है ये, एक Pollen Grain है जिसके ऊपर एक्साइन इंटाइन बना, मैं एक्साइन इंटाइन पहले बना, मैंने आखिरी में बनाया पर बना पहले से था, जंप और बना, फिर देखो न्यूक्लियस बना, न्यूक्लियस डिवाइड हुआ तो दो न्यूक्लियस बने, एक बन गई जनरेटिव सेल, एक बन गई वेजिटेटिव सेल। फिर जो है ये गया, ये generative cell vegetative cell pollen tube के माध्यम से बाहर, जनरेटिव सेल जो है ये अब वो वाले एंजियोस्पर्म्स हैं जो वहीं पर बनते हैं जब वो लैंड होते हैं, वो वाला है, ठीक है। लैंड हुआ, जैसे लैंड हुआ पोलन ट्यूब बनी। अब ये जो आपके जनरेटिव न्यूक्लियस हैं दो भागों में डिवाइड हुए और इन्होंने दो मेल गैमेट बनाई। ये कौन सा एंजियोस्पर्म है, वो 60% वाले, ठीक है। लुक एट दिस महिला, अगर पोलन एलर्जी हुई है, खुजली हो रही है, दर्द हो रहा है, क्रैंक हो रहे हैं, नींद आ रही है आपको, एचिंग हो रही है, वाटरी आइज हो रही है, नाक ब्लॉक्ड हो रही है, खुजली हो रही है, खांसी आ रही है, ये सब एलर्जी के कंडीशन है जब आपको Pollen Grain से एलर्जी है, ठीक है। Pollen Grain और microspore divide into the mitotically into two cells, ये हम लोगों ने पढ़ लिया। Pollen Grain जो होते हैं जब वो माइक्रोस्पोर रहते हैं उनके अंदर जो एक न्यूक्लियस है वो डिवाइड होता है माइटोटिकली, और ए ये बनाते हैं दो एक ही सेल के अंदर दो न्यूक्लियस बन गए, वेजिटेटिव न्यूक्लियस और जनरेटिव न्यूक्लियस। जनरेटिव न्यूक्लियस ने अपने चारों तरफ प्लाज्मा मेम्ब्रेन बना लिया। अब एक ही सेल के अंदर दो न्यूक्लियस घूम रहे हैं, वेजिटेटिव न्यूक्लियस, वेजिटेटिव सेल और जनरेटिव सेल। डन ना। अब आओ बेटा NCERT पढ़ लेते हैं। मेल का काम खत्म हो गया, समझ गए, समझ गए ना मेल वाला काम कैसे कैसे बना, कोई टेंशन तो नहीं ना इसमें, ठीक है। एक बार रिवाइज कर लेते हैं कैसे कैसे बना, तब आपको कहानी क्लियर हो जाएगी। ध्यान से सुनना मेरी बात, क्या बोल रही हूँ मैं।
प्लांट में, ठीक है, प्लांट में pollen grain, microspore is not the pollen grain, ठीक है। माइक्रोस्पोर से Pollen Grain बनाना है हमको और उस Pollen Grain में गैमीट बनाने हैं हमको, दो मेल गैमीट बनेंगे एक Pollen Grain के अंदर, ठीक है। आज उसी के बारे में हम लोगों ने पढ़ा। अब मैं आपको NCERT पढ़ा दूं या मैं नेक्स्ट क्लास में देखती हूँ, पहले मैं देख लेती हूँ कितना सारा है इसमें, otherwise I will take it into the next class. चलो पढ़ाई देती हूँ यार, पढ़ा देती हूँ ना, पढ़ा देती हूँ, आओ, बिना NCERT के काम नहीं चलेगा यार, ठीक है। Pre fertilization structure and event. Much before the actual flower is seen on a plant, the decision that the plant is going to flower has taken place. ठीक है, इससे पहले कि हम ये सोच लें कि एक मैच्योर फ्लावर बना है, इससे पहले कुछ डिसीजन होते हैं। फ्लावर किस फॉर्म में होता है, बड फॉर्म में होता है, उसमें बहुत सारे हार्मोनल और स्ट्रक्चरल चेंजेस होते हैं और फिर वो फ्लोरल प्राइमोडियम जो है वो डिफ्रेंशिएट होता है फ्लोरल, अ, पार्ट्स में, ठीक है। अंदर वाला क्या बनाता है, फीमेल, उसके बाहर वाला मेल, उसके बाहर वाला पेटल, उसके बाहर वाला सेपल, ठीक है। The flower, in the flower male and female reproductive structure androecium gynoecium जो होते हैं अलग अलग डेवलप होते हैं अलग अलग वर्ल से, ठीक है। द वर्ल ऑफ Stamen को हम एंड्रोशियम कहते हैं एंड वर्ल ऑफ कार्पल्स को हम गाइनोशियम कहते हैं। आज की कक्षा में हमने Stamen, Microsporangium और Pollen Grain के बारे में पढ़ा, ठीक है। आपके Stamen में दो पार्ट होते हैं, नीचे वाली डंडी is called as filament and ऊपर वाला दो bilobe structure is called as anther. तो डंडा is called as stalk, stalk and anther, done. The proximal end of filament attach to the thalamus, नीचे वाला क्या होता है प्रॉक्सिमल, ऊपर वाला डिस्टल जो एंथर से जुड़ा हुआ है, ठीक है। अब लेंथ ऑफ Stamen अलग अलग स्पीशीज में अलग अलग हो सकते हैं, ठीक है। नाउ उसके बाद ये तो हो गया, ये तो एक एक्टिविटी है। नाउ अब हम Stamen की कलेक्ट ऑब्जर्वेशन देखना है। जब हमने Stamen को डाइसेक्ट किया और धीरे से देखा तो हमें क्या दिखा अंदर, हमें क्या देखा, देखो एक टिपिकल एंजियोस्पर्म में एंथर जो होता है वो बाइलोब्ड होता है, बाइलोब्ड होता है और चार थीका स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। उसके बाद जो है थीका होते हैं। Let us understand the various types of tissue in their organisation. हमको अभी थीका में वेरियस टाइप टिश्यूज के ऑर्गेनाइजेशन देखने हैं। Bilobed nature of an anther is very distinct. The transverse section of anther, देखो ध्यान से, ये देखो चार थीका वन टू थ्री फोर, बाहर वाली लेयर एपिडर्मिस, बीच वाले, फिर उसके बाद वाले एंडोथीशियम, फिर उसके बाद मिडिल लेयर, उसके बाद टेप्टम, उसके बाद स्पोरोजिनस टिश्यू, यही है। आगे बढ़े, एंथर फटेगा, Pollen Grain बाहर आएंगे, इसके बारे में हम पढ़ेंगे अभी, ठीक है। The anther is a four sided structure, इसे हम कहते हैं चारों स्ट्रक्चर को, चारों कोनों के स्ट्रक्चर को के अंदर होता है microsporangia, that is why anther is called as tetrasporangiate structure, ठीक है। The microsporangia develop further and become pollen sacs, ठीक है। ये माइक्रोस्पोरेंजिया माइक्रोस्पोर बनाते हैं, पर जब Pollen Grain बनना होता है तो ये डेवलप होते हैं पोलन सैक्स में, ठीक है। आगे बढ़े, ध्यान से देखें, they extend longitudinally through the length of the anther and they packed with the pollen grain। ये बढ़ते जाते बढ़ते जाते बढ़ते जाते और पोलन ग्रेन्स इसमें बनते जाते बनते जाते बनते जाते। तो जब ये छोटे होते हैं तो माइक्रोस्पोर बनता है, फिर जब बड़े होते जाते बड़े होते जाते बड़े होते जाते हैं तो पोलन सैक बन गया, उसके अंदर Pollen Grain बन चुके हैं, ठीक है। The structure of microsporangia, sporangium in the transverse section, a typical microsporangium appear near the circular outline, generally surrounded by four layer. चारों लेयर के नाम आप जानते हैं, अभी पढ़ लिया हम लोगों ने ये स्ट्रक्चर। आगे बढ़े, ठीक है। नाउ बाकी के टेप्टम को छोड़कर बाकी के बाहर तीनों लेयर जो होती हैं ये प्रोटेक्शन देने का काम करती हैं और एंथर जब फटेगा तो Pollen Grain रिलीज करवाती हैं। इनर मोस्ट लेयर जिसे हम टेप्टम कहते हैं, ये पोलन ग्रेन्स को न्यूट्रिशन देने का काम करती हैं। इनके पास एक से ज़्यादा न्यूक्लियस और डेंस साइटोप्लाज्म होता है, ठीक है, डन हो गई। और टेप्टम के अंदर होते हैं स्पोरोजिनस टिश्यूज, ठीक है। स्पोरोजिनस टिश्यूज जो होते हैं ये क्या होते हैं, बाद में चल के माइक्रोस्पोर मदर सेल बनाएंगे। माइक्रोस्पोरोजेनेसिस, माइक्रोस्पोरोजेनेसिस का मतलब है as the anther develops the cell of sporogenous tissue undergo the meiotic division और माइक्रोस्पोर टेट्राड बनाते हैं। भैया मुझे बताओ एक माइक्रोस्पोर मदर सेल से कितने टेट्राड बनते हैं, कितने माइक्रोस्पोर बनते हैं? चार बनते हैं मैम, ठीक है। Now each cell of my sporogenous tissue capable rise of microspore tetrad. एक माइक्रोस्पोर मदर से चार माइक्रो, एक माइक्रोस्पोर मदर सेल से चार माइक्रोस्पोर बनेंगे और ये माइक्रोस्पोर जो है ये बनने की प्रोसेस को हम कहते हैं microsporogenesis. The microspore as they form they arrange in the cluster of cells called as microspore tetrad. पहले ये एक साथ होते हैं, अगर आप ये वाला स्ट्रक्चर देखोगे तो सारे पहले कैसे थे बच्चों, ये देखो पहले ये सारे एक साथ थे, इसको हम कहते हैं माइक्रोस्पोर टेट्राड, ठीक है। ये जो माइक्रोस्पोर बने पहले ये सारे एक साथ थे, इसे हम कहते हैं माइक्रोस्पोर टेट्राड, बाद में ये अलग अलग होंगे, ठीक है। आगे बढ़े, ठीक है, और फिर ये माइक्रोस्पोर टेट्राड जो होते हैं ये दूसरे से अलग होते हैं और फिर Pollen Grain का फॉर्मेशन करते हैं। Inside each microsporangium several thousand microspore और Pollen Grain बनते हैं। एक माइक्रोस्पोर से चार पोल चार Pollen Grain बनते हैं, तो चार Pollen Grain बने एक से तो एक बहुत सारे माइक्रोस्पोर हैं तो बहुत सारे Pollen Grain बनेंगे, ठीक है। Pollen grain, pollen grain represent the male gametophyte, ये याद रखिएगा, NEET पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। सो Pollen Grain जो होता है इसे हम क्या कहते हैं, मेल गैमेटोफाइट कहते हैं, क्योंकि Pollen Grain के न्यूक्लियस में होता है माइटोसिस, जिससे मेल गैमीट का फॉर्मेशन होता है। पढ़ा हम लोगों ने, एक होती है वेजिटेटिव सेल और एक होती है कौन होती है, जनरेटिव सेल, जिसमें माइटोसिस होकर बाद में मेल गैमीट बनता है। चलो, if you touch the open anther of hibiscus और any other flower, you would find deposition of yellowish powdery pollen grain on your fingers. पढ़ाना होता है कि नहीं आता है ऐसा कि जब भी हम लोग चाइना रोज का प्लांट लेते हैं तो उसमें ऐसे येलो येलो सब पाउडर जैसा लग जाता है, ठीक है। Sprinkle These grains on a drop of water of and the you have to observe these things into the glass slide, क्योंकि Pollen Grain जो होते हैं वो बहुत ही लाइट वेट के होते हैं और वो तैर सकते हैं, ठीक है। डिफरेंट डिफरेंट शेप के Pollen Grain होते हैं। तो अगर आप ऑब्जर्व करो इन द माइक्रोस्कोप तो हमें बहुत ज़्यादा अमेजिंग आर्किटेक्चर Pollen Grain का दिखाई देगा, ठीक है। Pollen Grain जो होते हैं वो जनरली स्फेरिकल स्ट्रक्चर के होते हैं और 25 से 50 माइक्रोमीटर इनका डायमीटर होता है। इनके पास दो लेयर होती हैं, एक बाहर वाली लेयर का नाम एक्साइन होता है जो कि स्पोरोपोलेनिन से बनी होती है, काफ़ी हार्ड होती है। देखो मैं वो वो वर्ड को हाईलाइट कर दे रही हूँ जो आपके NEET में आ सकती है, ठीक है। सो हार्ड लेयर होती है, आउटर लेयर होती है, किससे बनी होती है, स्पोरोपोलेनिन से बनी होती है, बहुत ही रेजिस्टेंट बनी होती है, ऑर्गेनिक, बहुत ही रेजिस्टेंट ऑर्गेनिक मटेरियल होता है इसका, ठीक है। और ये हाई टेम्परेचर, ना तो इसको एंजाइमेटिक एक्टिविटी का कोई फर्क पड़ता है, ना तो अल्कलिन एक्टिविटी का फर्क पड़ता है, ना तो कुछ करता है, ना तो इसको कोई तोड़ सकता है। सो इसको कोई भी तोड़ नहीं सकता, इसलिए सालों सालों तक Pollen Grain सुरक्षित रहते हैं, ठीक है। Pollen Grain जो होता है इसके पास, अब Pollen Grain भैया ऐसा है कि Pollen Grain के अंदर जो जनरेटिव सेल्स हैं, जो मेल गैमीट बनाती है, उन मेल गैमीट्स को रिलीज भी तो होना है, है ना। मेल गैमीट को भैया फीमेल के अंदर रिलीज होना है कि नहीं होना है? अब स्पोरोपोलेनिन फटेगा नहीं तो मेल गैमीट रिलीज कैसे होगा? तो यहाँ पर ओपनिंग होती है जिसको कॉल्ड है जर्म पोर, जहाँ पे स्पोरोपोलेनिन नहीं होता। Pollen grain are well preserved as a fossil. Pollen grain इतना हार्ड होता है कि वो करोड़ों सालों तक जमीन के नीचे या किसी ऐसी जगहों पर दबा रह सकता है जहां से उसको कोई हानि नहीं होती, ठीक है। Exine exhibit a fascinating array of pattern. In exine जो है, जो कि स्पोरोपोलेनिन का बना है, वो अलग अलग पैटर्न्स का हो सकता है। Why do you think that exine should be hard? What is the function of germ pore? Germ pore का काम क्या होता है? ताकि वहां से क्या बाहर आ सके, आपके गैमीट बाहर आ सके। एक्साइन को हार्ड क्यों होना है? ताकि Pollen Grain डैमेज नहीं हो। The inner wall of pollen grain किससे बनी होती है? सेलुलोज से बनी होती है, ठीक है। किससे बनी होती है? इंटाइन से, इंटाइन कहते हैं, और ये सेलुलोज और पैक्टिन की बनी होती है। Pollen Grain का जो साइटोप्लाज्म होता है वो प्लाज्मा मेम्ब्रेन से घिरा हुआ होता है। When the pollen grain is mature, it contain two cells. पढ़ाया मैंने आपको, हो सकता है कि ये जनरेटिव सेल वहीं पर डिवाइड हो जाए, या हो सकता है कि जब वो लैंड करे फीमेल के पास तब हो। तो वैसे मैच्योर Pollen Grain के पास क्या होता है बच्चों? मैच्योर Pollen Grain के पास दो सेल्स होती हैं। Pollen Grain को ही हम क्या कहते हैं? Pollen Grain को ही हम कहते हैं गैमीटोफाइट। उसके पास कितना सेल पढ़ाया था मैंने आपको, ठीक है। Pollen Grain के पास होता है दो सेल, ऊपर वाली सेल को वेजिटेटिव सेल कहते हैं और नीचे वाली सेल को जनरेटिव सेल कहते हैं, ठीक है। जनरेटिव सेल होती है, वेजिटेटिव सेल बड़ी होती है और इसमें बहुत सारा फूड मटेरियल होता है। ये इरेगुलर शेप की होती है और जनरेटिव सेल्स जो होती है वो बहुत ही स्मॉल होती है, तो और इसमें बहुत ही लाइट वेटेड होती है। ओके, इट इज, आगे आगे It is spindle shape and dense the cytoplasm and a nucleus. Over the 60% of angiosperm pollen grain ऐसे ही होते टू सेल स्ट्रक्चर, ठीक है। बट रिमेनिंग स्पीशीज में होता क्या है कि ये जो जनरेटिव सेल है इसमें माइटोसिस हो जाता है। समझ में आई बात? इसमें क्या हो जाता है, माइटोसिस हो जाता है और हमें दो मेल गैमीट मिलते हैं, इसलिए Pollen Grain एक थ्री सेल स्ट्रक्चर हो जाता है। समझ आ गई बात? डन हो गई इतनी बात, ओके। Pollen Grain जो होते हैं वो फायदेमंद हो ये ज़रूरी नहीं है। Pollen Grain से हमें सीवियर एलर्जीज हो सकती हैं, ब्रोंकियल इन्फ्लेशंस हो सकते हैं, हमें इन्फेक्शन हो सकता है। बहुत सारे कंटिन्यूसली जो लोग Pollen Grain के कांटेक्ट में रहते हैं, क्रोनिक का मतलब बहुत सारे, बहुत लंबे समय तक, उन्हें क्रोनिक रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर हो सकते हैं, जैसे कि आपके रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में इन्फ्लामेशन, ब्रोंकियल ट्री में inflammation, it is called as bronchitis, asthma मतलब सांस लेने में दिक्कत, ठीक है। It may be mention that the parthenia और कैरेट ग्रास, जो गाजर घास होती है, came into the India as a contaminant with imported wheat. Wheat के साथ ये आ गई थी और इसके Pollen Grain बहुत ही खतरनाक होते हैं, इससे बहुत ज़्यादा आपको खुजली होती है। तो अगर आप ये एक स्ट्रक्चर देखें तो यहाँ पर आपको दिखाई देगा कि ये एक न्यूक्लियस है Pollen Grain का एक्साइन इंटाइन, ये वेजिटेटिव और जनरेटिव सेल हो गई, ये जनरेटिव सेल जो है 60% एंजियोस्पर्म में तो ऐसे ही Pollen Grain होता है, पर 40% एंजियोस्पर्म में ये जनरेटिव सेल माइटोटिकली डिवाइड होती है और दो मेल गैमेट बनते हैं एक Pollen Grain के अंदर, ठीक है। Pollen grain are rich in nutrients. Pollen grains जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा रिच होते हैं न्यूट्रिएंट में। लोग इन्हें बहुत ही ज़्यादा खाने, मतलब आजकल बड़ा ही फैशन में है इन्हें खाना, ठीक है। लोग पोलन टैबलेट यूज़ करते हैं क्योंकि वो न्यूट्रिएंट रिच होती हैं, ठीक है, और फूड सप्लीमेंट की तरह यूज़ करते हैं इसे। In western countries a large number of pollen products in the form of tablets and syrups are available in the market. Pollen consumption has been claimed to increase the performance of athlete and race horses. उनको खिलाया जाता है, प्रोटीन मिलता है तो बिल्डअप अच्छा होता है, ठीक। ये देखो पोलन प्रोडक्ट्स हैं ये सारे, done. When once they are shed, ठीक है, जब ये गिरते हैं फीमेल के ऊपर, pollen grain have to land on the stigma before they lose the viability. Viability का मतलब ये अपनी कार्य करने की क्षमता को ना खोएं, उससे पहले ही इसे स्टिग्मा, फीमेल स्टिग्मा में रिलीज होना होता है, ठीक है, काय के लिए, फर्टिलाइजेशन के लिए। How long do you think pollen grain retain the viability? बताओ, बहुत सालों तक, करोड़ों सालों तक, ठीक है। The period of which pollen grain remain viable is highly variable. लिखा हुआ है ना यहाँ पर, बहुत सालों मैंने क्यों बोला, क्योंकि ये वेरिएबल पीरियड है। In some extent it depend on the prevailing temperature, उसके आसपास का टेम्परेचर क्या है और ह्यूमिडिटी क्या है, ठीक है।
In some cereals such as rice, wheat, pollen grains loss viability within the 30 minute of their release. ठीक है, दाल चावल वगैरह में क्या होता है, राइस और वीट में क्या होता है, थर्टी मिनट्स में वायबिलिटी खत्म हो जाती है। पर some member of Rosaceae, Leguminosae, दाल बोला मैंने, चावल और वीट का है, लेग्यूमिनेसी दाल वाले और सोलेनेसी आलू बैंगन वाले, it maintain the viability for the months. You may have heard of storing semen. हम लोगों ने सीमेन का स्टोरेज सीखा कि सीमेन बैंक्स होते हैं, पढ़ाया है मैंने आपको इनफर्टिलिटी में कि सीमेन बैंक होते हैं और जिनके बच्चे पैदा नहीं होते वो सीमेन बैंक से सीमेन उधार ले सकते हैं किसी और का, ठीक है। सो, जिस तरीके से सीमेन बैंक होते हैं, ठीक है, काहे के लिए, आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन के लिए। इंसेमिनेशन वो प्रोसेस होता है जिसमें सीमेन को आर्टिफिशियली डाला जाता है। सीमेन इज द फ्लूइड जिसके अंदर स्पर्म एंड सेमिनल फ्लूइड होता है, पढ़ चुके हैं हम लोग ये। तो ये वो प्रोसेस होती है जिससे सीमेन को फीमेल के अंदर डाला जाता है, ठीक है। वैसे ही Pollen Grain को भी स्टोर करने के लिए सालों सालों तक हमारे पास पोलन जो है स्टोर्स होते हैं। इसमें इसमें जो Pollen Grain होते हैं उसको minus one ninety six degree liquid nitro nitrogen में स्टोर किया जाता है, इन्हें हम पोलन बैंक्स कहते हैं, ठीक है। पोलन बैंक्स को बनाने का कारण सिर्फ और सिर्फ इतना है ताकि हमें अच्छे Pollen Grains का भंडार मिल सके और हमें अच्छी स्पीशीज ऑफ खेती मिल सके। सो, आज की क्लास में हम लोगों ने क्या पढ़ा वो एक बार देख लेते हैं स्टार्टिंग से, ताकि मैं आपको सब चीज़ें अच्छे से एक बार समराइज कर दूं। सो, हमने देखा कि आ, हमने देखा कि किस तरीके से Microsporangium होता है, हमने देखा कि कितने बार हमने माइटोसिस किया, कितने बार मियोसिस किया और किस तरीके से हमने मेल गैमीट का फॉर्मेशन किया। नेक्स्ट क्लास में मैं आपको पढ़ाऊंगी किसके बारे में, कार्पल के बारे में, मेगास्पोरेंजियम के बारे में और एम्ब्रियोसैक के बारे में। यहाँ पर भी मैं स्लैश करके एम्ब्रियोसैक लिख सकती थी क्योंकि pollen grain embryo sorry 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 pollen grain क्या होता है, गैमीटोफाइट होता है किसका, फीमेल्स मेल्स का। यहाँ पर जो फीमेल में एम्ब्रियोसैक होता है वो गैमीटोफाइट होता है फीमेल्स का, ठीक है। यहाँ पर Pollen Grain है गैमीटोफाइट और होल प्लांट बॉडी है स्पोरोफाइट। हमने देखा कि एंथर एक ऐसा स्ट्रक्चर होता है जिसके अंदर होता है Microsporangium और Microsporangium के अंदर look at this structure NCERT में दिया हुआ है ना, एनसीईआरटी का ही डायग्राम है, आई डोंट थिंक सो कि मैंने कुछ आपको कोई और डायग्राम दिखाया है। मैंने आपको दिखाया कि एनसीईआरटी में ये जो स्ट्रक्चर है दिस इज द Microsporangium, हालांकि तो डाइसेंस वाला दिखाई दे रहा है। ओके, देखो देखो यहाँ पर, यहाँ पर हम लोगों ने देखा कि फीमेल जो आपका मेन प्लांट बॉडी होता है उसके फ्लावर में होता है एंथर। एंथर के अंदर ये राउंड स्ट्रक्चर होते हैं जिन्हें कहते हैं Microsporangium. Microsporangium के अंदर माइक्रोस्पोर का फॉर्मेशन होता है। एक माइक्रोस्पोर से हमें चार Pollen Grain मिलते हैं और उन चार Pollen Grain में दो सेल स्ट्रक्चर होता है, एक होता है जनरेटिव और एक होता है वेजिटेटिव। जब हम लोग एक बार मियोसिस करते हैं तो हमें चार माइक्रोस्पोर मिलते हैं और उन चार माइक्रोस्पोर से हमें दो बार माइटोसिस करना पड़ता है, ठीक है। आगे बढ़ाना है तो और भी करोगे, ठीक है। सो बेसिकली हम लोगों ने Pollen Grain को एज अ गैमीटोफाइट कंसिडर किया क्योंकि Pollen Grain में जो जनरेटिव सेल होती है उसमें जब माइटोसिस होता है तो हमें दो मेल गैमीट एक Pollen Grain के अंदर मिलते हैं। So pollen grain is the gametophyte of the flower and embryo sac is the gametophyte of female, जिसके बारे में हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। सो आई होप कि आज आपको Stamen क्या होता है, Microsporangium क्या होता है, Pollen Grain क्या होता है, ये समझ में आया। और आज आपको ये समझ में आ गया कि हमें कितने बार माइटोसिस मियोसिस करने से बेसिकली मिलते हैं आपके फंक्शनल Pollen Grain के गैमीट्स। ठीक है, Pollen Grain गैमीट नहीं है, Pollen Grain के अंदर गैमीट होता है। माइक्रोस्पोर और Pollen Grain में आई होप कि आपको समझ में आ गया कि अंदर अंतर क्या होता है। बहुत सारे लोग माइक्रोस्पोर को ही Pollen Grain समझने लगता है, इस गलती को नहीं करना है अपने को, ये याद रखना है। ठीक है, सो आज आपको मैंने male part of the flower का पूरा डिटेल पढ़ाया। नेक्स्ट क्लास में मैं बताऊंगी आपको क्या carpel, megaspore, megasporangium carpel, megaspore, megasporangium और आपके एम्ब्रियो सैक के बारे में। ठीक है, सो आई होप कि आपको जो मैंने आज आपको पढ़ाया वो बढ़िया तरीके से समझ में आया। अगर आप चाहते हैं कि आपको लेक्चर अरेंज्ड मैनर में मिले, so you can visit our website. Website में आपको कुछ नहीं टाइप करना, Magnet Brains डॉट कॉम टाइप करिए, बस पहले ही आप रोज खोलते हुए देख लेना। class 12 पे क्लिक करना, उसमें आपको सारे लेक्चर्स सारे टीचर्स के मिल जाएंगे। ये हूं मैं। वॉच नाउ करोगे तो लेक्चर फर्स्ट नंबर से खुलेगा, और अगर आप वॉच नाउ नहीं करोगे और मेरे फोटो पे क्लिक करोगे तो आपको लिस्ट खुलेगी, आपको जो सा देखना है आप देख सकते हो। Sexual reproduction in flowering plant चल रहा है, हम लोग लेक्चर वहां पर देख सकते हैं। लेक्चर को हमेशा अरेंज्ड मैनर में देखिए ताकि आपको सीक्वेंस वाइज नॉलेज मिल सके। अगर आप मेरे लेक्चर को रेगुलरली देखते होंगे तो आपको ये समझ में आ गया होगा कि मैं आपकी टेक्स्ट बुक के ही सीक्वेंस से पढ़ाती हूँ, इधर उधर एंड बंड कुछ भी नहीं पढ़ाना शुरू कर देती। I hope you learn and enjoy the session. ठीक है, अगर आपको पसंद आए प्लीज इसी तरीके से सेशन को देखिए और दूसरों को बताइए। नेक्स्ट क्लास में मिलती हूँ बच्चों, तब तक thank you so much and bye bye.